Hello guys, very welcome to all of you. अगर आपको याद हो तो हमारा ये रिवीजन सीरीज चल रहा है for the purpose of November and December 22 और विद सम अमेंडमेंट ये एप्लीकेबल हो सकता है मई 23 एज वेल एज नवंबर 23 को भी। यस, तो उम्मीद कर रहा हूँ आप ये रिवीजन सीरीज देख रहे हैं। मैंने already question and discussion update कर दिया है। इसके पहले के जो, अ, तीन वीडियो है that is basic residential and agriculture मैंने ऑलरेडी डाल रखे हैं, तो प्लेलिस्ट एक बार चेक कर लीजिएगा। आज हमारा टारगेट है सैलरी को कंप्लीट करने का। सैलरी को क्या करना है, कंप्लीट करना है। ये जो बुक मैं यूज कर रहा हूं ये है फास्टैग बुक और फास्टैग बुक से मैं रिवीजन करवा रहा हूं। हालांकि आप मॉड्यूल से भी रिवीजन कर सकते हैं, आपके जो भी टीचर है आप उनकी बुक से भी रेफर कर सकते हैं, एज वेल एज ये बुक भी मंगा सकते हैं। कहां से, vlearnclasses.com से मंगा सकते हैं। यस, और हाँ, इस वीडियो को अकेले अकेले नहीं देखना है, अपने दोस्तों को फॉरवर्ड करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यस, अपने दोस्तों को बिल्कुल मत भूलिएगा, उनको भी आपको क्या करना है, फॉरवर्ड करना है। यस, जस्ट मिनट। तो जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग सैलरी का रिवीजन करने जा रहे हैं। सैलरी के रिवीजन में पहली बात ध्यान से सुनिए, सैलरी कोई छोटा टॉपिक नहीं है, सैलरी बहुत बड़ा टॉपिक है। सबसे बड़े तीन चैलेंज आते हैं सैलरी के साथ। पहला चैलेंज आता है कि सैलरी के इतने सारे परक्विजिट्स को याद कैसे रखा जाए, राइट। दूसरा चैलेंज आता है रिटायरमेंट बेनिफिट्स की इतनी सारी कंडीशंस को याद कैसे रखा जाए, और तीसरा, ये पूरे सैलरी को एक साथ जब प्रॉब्लम आता है तो किस तरीके से कंप्यूट किया जाए, राइट। तो ध्यान से सुनिएगा, सैलरी का जब आप रिविजन करने जाएंगे तो मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि सबसे पहले आप परक्विजिट्स रिवाइज करें, क्योंकि वही सबसे ज्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, राइट। परक्विजिट्स के बाद आप आए रिटायरमेंट बेनिफिट्स को पढ़ने के लिए, और उसके बाद आप जाकर के बेसिक्स एंड अलाउंसेस पे जाए। ऐसा करने से आपका परक्विजिट का जो बहुत बड़ा लोड है वो कम हो जाएगा। क्या होता है, किसी भी परेशानी का सबसे बड़ा सोल्यूशन ये है उस परेशानी को फेस करना, राइट। तो आप अगर सबसे पहले परक्विजिट्स के ऊपर बढ़ जाएंगे तो ये कभी भी ज्यादा बेहतर होगा। यस, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सर हम कहाँ से शुरुआत करने वाले हैं? मेरे हिसाब से तो भैया अपन ने सीधे शुरुआत करनी चाहिए कहाँ से, परक्विजिट से। अपन ने बिल्कुल कहाँ से शुरुआत कर देनी चाहिए, परक्विजिट से शुरुआत कर देनी चाहिए। मैं परक्विजिट्स के अलग-अलग चीज़ों को लेने वाला हूँ, परक्विजिट्स के अलग-अलग चीज़ों को लेने वाला हूँ, तो ज़रा सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, राइट। सबसे पहला परक्विजिट जो मैं लेने वाला हूँ वो है बेटा गिफ्ट। गिफ्ट, एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को अगर कोई भी गिफ्ट दिया, यहाँ पे अगर एम्प्लॉयर से गिफ्ट मिल रहा है तो वो आईएफओएस में ना जाकर के कहाँ आएगा बेटा, वो आएगा सीधा सीधा सैलरी के अंदर में, अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप है तो। अगर सैलरी you know, अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को गिफ्ट दिया है तो ये सैलरी के अंदर में टैक्सेबल होगा। दूसरा, इसकी एनुअल लिमिट है फाइव थाउजेंड रुपीज। अगर फाइव थाउजेंड रुपीज तक का गिफ्ट है, nothing is taxable as perquisite. Five thousand rupees तक का अमाउंट है, nothing is taxable as perquisite, right. Five thousand के ऊपर का अगर आपको गिफ्ट मिल रहा है, फाइव थाउजेंड के ऊपर का अगर गिफ्ट मिल रहा है तो यहाँ पे दो ट्रीटमेंट है। फाइव थाउजेंड के ऊपर का गिफ्ट मिल रहा है तो यहाँ पे दो ट्रीटमेंट है। ट्रीटमेंट नंबर वन, आईसीएआई क्या करता है, फाइव, फाइव थाउजेंड के ऊपर के पूरे गिफ्ट को क्या कर देता है, वो टैक्सेबल कर देता है। फाइव थाउजेंड के ऊपर के पूरे गिफ्ट अमाउंट को वो टैक्सेबल कर देता है। For example, if gift amount is ten thousand तो आईसीएआई मटेरियल्स में आपको पूरा टेन थाउजेंड टैक्सेबल दिखेगा। हालांकि इंडिया के कई ऑथर्स फाइव थाउजेंड के बियॉन्ड का जो अमाउंट है दैट बियॉन्ड अमाउंट वाला टैक्स किया जाता है। That is if the gift amount is ten thousand rupees तो ओनली फाइव थाउजेंड टैक्स किया जाता है। वैसे आप आईसीएआई के जो प्रॉब्लम सॉल्विंग है उसमें देखेंगे तो वो पूरे अमाउंट को टैक्स करते हैं और नीचे ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन के अंदर में ओनली बैलेंस टैक्सेबल दिखाया जाता है। So if the cost of gift does not exceed five thousand हम इसे नील पकड़ते हैं। If the cost of gift exceed five thousand, alternative one है जो आईसीएआई फॉलो करता है और हम क्लास में भी फॉलो किया है हम लोगों ने, पांच हजार के ऊपर का पूरा गिफ्ट क्या कर दिया जाता है, टैक्सेबल कर दिया जाता है। यस, ऑल्टरनेटिव टू क्या है, ऑल्टरनेटिव टू क्या है, only the amount exceeding five thousand को क्या किया जाता है, टैक्स किया जाता है। और ये हमेशा एज एन अल्टरनेटिव सोल्यूशन लिखा जाता है। ये हमेशा क्या किया जाता है, एज एन अल्टरनेटिव सोल्यूशन लिखा जाता है। सभी को याद आ रहा है, हाँ या ना, राइट। सो गिफ्ट ये एक ऐसा परक्विजिट है जो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। गिफ्ट के बाद सेकंड परक्विजिट के ऊपर हम लोग आते हैं, that is credit card facility. Employer employee को क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी देता है, राइट। क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी अगर ऑफिशियल पर्पस के लिए दिया गया है तो टोटली निल। वैसे भी याद रखिएगा, अगर कोई भी बेनिफिट आपको ऑफिशियल पर्पस के लिए दिया है तो ये टैक्सेबल ही नहीं हो सकता, क्योंकि परक्विजिट का बेनिफिट ही यही होता है कि पर्सनल बेनिफिट जाए। तो क्रेडिट कार्ड आपको दिया है ऑफिशियल पर्पस के लिए, ऑफिस के बिहाफ पे खरीदी करने के लिए, nothing is taxable as perquisite. अगर क्रेडिट कार्ड पर्सनल पर्पस के लिए भी यूज किया जाता है, राइट, तो ऐसे केस में जितना भी cost to employer, credit card का बिल एम्प्लॉयर ने भरा होगा, कॉस्ट टू एम्प्लॉयर माइनस अगर एम्प्लॉय की सैलरी से कुछ रिकवर हुआ होगा तो उतना माइनस किया जाता है, balance is taxable as perquisite. मान लीजिए एम्प्लॉय ने दस हजार रुपए का खर्चा किया है, राइट, जिसका बिल एम्प्लॉयर ने भरा, और इसमें से एम्प्लॉय की सैलरी से सिर्फ तीन हजार रिकवर हुए, तो ten thousand that is cost to employer, right, minus three thousand that is recovered from employee, seven thousand rupees perquisite बोल के ऐड हो जाएगा। सो ऑफिशियल पर्पस के लिए होगा तो निल, अदर पर्पस के लिए होगा तो actual cost to employer minus anything recovered, right. यहाँ पे दो रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है किसके ऊपर, एम्प्लॉयर के ऊपर, कि एम्प्लॉयर को डिटेल्स देनी होगी कि ये क्रेडिट कार्ड किस पर्पस के लिए यूज हो रहा है और कितना खर्चा किस चीज के लिए किया गया है। So complete detail in respect of such expenses are to be maintained by employer which may includes the date and nature of expenses, which may includes the date and nature of expenses. Yes or no?
एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू इतना ज़्यादा रेलेवेंट नहीं बनता। नेक्स्ट आता है बेटा club facility. Yes, health club भी बोला जाता है इसे या क्लब फैसिलिटी भी बोला जाता है। अगर क्लब फैसिलिटी ऑफिशियल पर्पस के लिए दिया गया है टोटली निल। अगर क्लब फैसिलिटी यूनिफॉर्मली दिया गया है हर एम्प्लॉय को तो इसको भी टैक्सेबल नहीं किया जाता। सो ऑफिशियल पर्पस के लिए दिया है निल, यूनिफॉर्मली हर एम्प्लॉय के लिए दिया है तो भी निल पकड़ा जाता है। कॉर्पोरेट मेंबरशिप अगर लिया है, अगर आपने कॉर्पोरेट मेंबरशिप लिया है, राइट, जो सारे एम्प्लॉइज के लिए है, इसका जो इनिशियल फीस होता है ये भी निल पकड़ा जाता है। जो मेंबरशिप का इनिशियल फीस होता है ये भी क्या पकड़ा जाता है, निल पकड़ा जाता है। अदर्स के केस में actual cost minus anything recovered. Others के केस में एक्चुअल कॉस्ट मतलब एक्चुअल कॉस्ट जो एम्प्लॉयर ने बेयर की है माइनस रिकवर्ड का मतलब होता है एनीथिंग अगर एम्प्लॉय की सैलरी से माइनस किया है तो actual cost minus anything recovered. So official purpose के लिए होगा निल, अगर हर एम्प्लॉय को इवनली प्रोवाइड किया होगा निल। जो कॉर्पोरेट मेंबरशिप ली जाती है क्लब की, इसका जो इनिशियल फीस है ये भी निल पकड़ा जाता है और बाकी सारे केस में actual cost to employer minus anything recovered. Exam point of view इतना ज्यादा नहीं पूछा जाता, राइट। इसके बाद में आता है आपका ईसॉप्स। ये पूछा जाता है, ध्यान से सुनिएगा, ये पूछा जाता है और इसे इंपॉर्टेंट मार्क किया जाता है। एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को क्या प्रोवाइड किया, ईसॉप। यहां तक के सबको समझ में आ रहा है, हाँ या ना? एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को क्या प्रोवाइड किया, ईसॉप्स प्रोवाइड किया, ईसॉप्स प्रोवाइड किया, स्वेट इक्विटी शेयर प्रोवाइड किया, आप इसे अलग अलग शब्दों में कह सकते हैं, राइट। एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को अगर शेयर्स प्रोवाइड किए तो जाहिर सी बात है ये जो शेयर्स लिए जाते हैं ये मार्केट वैल्यू से बहुत कम में मिलते हैं एम्प्लॉय को। So whatever is the fair market value as on the date of exercise of option minus amount received from employee, यही हमारा नेट बेनिफिट रहेगा, यही हमारा नेट बेनिफिट रहेगा। So fair market value as on the date of exercise of option minus amount recovered into number of shares will be taxable as perquisite, into number of shares will be taxable as perquisite. आइए मैं आपको एक क्विक इनसाइट देता हूं जरा समझने के लिए। इसका इंपैक्ट आपको कैपिटल गेन के अंदर में भी देखने को मिलता है, इसीलिए मैं आपको समझा रहा हूं। मान लीजिए एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉयर क्या कर रहा है, ईसॉप प्रोवाइड कर रहा है। किसको प्रोवाइड कर रहा है, एम्प्लॉई को प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, ध्यान से सुनना। एम्प्लॉई के हाथ में सैलरी बोल करके टैक्सेबल होगा। कैसे टैक्सेबल होगा, as perquisite whatever is the fair market value minus amount received into number of shares, ये क्या बन जाएगा बेटा, परक्विजिट बन जाएगा, बराबर है। फ्यूचर में चल के, फ्यूचर में चल के कभी ये शेयर सेल होता है, फ्यूचर में चल के इन फ्यूचर अगर ये शेयर्स को क्या किया जाता है, सेल किया जाता है, right, will there be capital gain? Yes there will be capital gain. Cost क्या पकड़ा जाए, कॉस्ट क्या पकड़ा जाए? ऐसे केस में सेक्शन 49 कहता है, ऐसे केस में सेक्शन 49 कहता है ये जो फेयर मार्केट वैल्यू लिया था ना आप लोगों ने फॉर कैलकुलेशन ऑफ परक्विजिट, ये जो फेयर मार्केट वैल्यू लिया था ना आपने कैलकुलेशन ऑफ परक्विजिट, यही क्या माना जाता है, आपका कॉस्ट माना जाता है। यही आपका क्या माना जाता है, कॉस्ट माना जाता है। और इससे आगे चल के कैपिटल गेन में डबल टैक्सेशन अवॉइड होता है। इससे आगे चल के कैपिटल गेन में डबल टैक्सेशन अवॉइड होता है, क्योंकि जो फेयर मार्केट वैल्यू आपने यहाँ टैक्स कर दिया था वहां पे वो क्या मान लिया जाता है, कॉस्ट मान लिया जाता है। वहां पे वो क्या मान लिया जाता है बेटा, कॉस्ट मान लिया जाता है। Are you getting my point?
सो परक्विजिट अगर प्रोवाइड किया है, fair market value as on the date of exercise of option minus amount recovered. Sir fair market value कैसे निकालेंगे, टेंशन लेने का काम नहीं, प्रॉब्लम में दिया होता है, put the value get the answer. Problem में दिया होता है, put the value and get the answer. Yes और नो? चलिए इसके आगे, इसके आगे हम लोग आते हैं यूज ऑफ मूवेबल असेट पे। बहुत ज्यादा बार ये क्या किया जाता है, पूछा जाता है। बहुत ज्यादा बार क्या किया जाता है, पूछा जाता है। यूज ऑफ मूवेबल असेट, ये है इंपॉर्टेंट परक्विजिट। अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को असेट यूज करने के लिए दिया, एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को असेट यूज करने के लिए दिया, अब दो बातें समझिए, ये असेट जो वो यूज करने दे रहा है ये ओन्ड बाय एम्प्लॉयर हो सकता है या ये हायर्ड बाय एम्प्लॉयर हो सकता है, दो बातें हो सकती है। एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को असेट अगर यूज करने के लिए दिया तो दो बातें हो सकती है, ये जो असेट वो यूज करने के लिए दे रहा है ये ओन्ड बाय एम्प्लॉयर भी हो सकता है, ये हायर्ड बाय एम्प्लॉयर भी हो सकता है, करेक्ट। अगर ये ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है, अगर ये ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है तो ऐसे केस में 10% of actual cost of the asset perquisite माना जाता है। 10% of the actual cost of the asset क्या माना जाता है, परक्विजिट माना जाता है, minus anything recovered from employee. Employee की सैलरी से अगर आपने कुछ कट कर लिया है टुवर्ड्स दैट पर्टिकुलर बेनिफिट तो आप उतना माइनस कर दे तो net benefit is taxable as perquisite. So अगर आपने ओन्ड किया हुआ है तो 10% of actual cost minus anything recover perquisite बनेगा। यस, अगर एम्प्लॉयर ने भी ये असेट कहीं से हायर किया होगा तो, एम्प्लॉयर ने भी ये असेट कहीं से हायर किया होगा तो उसने हायर चार्जेस पे किए होंगे, तो actual hire charges to employer minus anything recovered, ये बन जाएगा परक्विजिट। यस, सो अगर असेट मूवेबल असेट है, अगर असेट क्या है बेटा, मूवेबल असेट है, मूवेबल असेट के दो पार्ट बनेंगे। मूवेबल असेट के कितने पार्ट बनेंगे, दो पार्ट बनेंगे। Movable asset owned by employer, hired by employer. Owned है तो 10% ऑफ एक्चुअल कॉस्ट, हायर्ड है तो actual hire charges minus anything recovered. Yes, साथ साथ में यही मूवेबल असेट में अगर कंप्यूटर या लैपटॉप है, कंप्यूटर या लैपटॉप पर्सनल पर्पस के लिए दिया या ऑफिशियल पर्पस के लिए दिया, पर्सनल पर्पस के लिए दिया या ऑफिशियल पर्पस के लिए दिया, टोटली क्या पकड़ा जाता है, नील पकड़ा जाता है। पर्सनल पर्पस के लिए दिया या ऑफिशियल पर्पस के लिए दिया कंप्यूटर या लैपटॉप, तो ये क्या पकड़ा जाता है, नील पकड़ा जाता है, चाहे ये किसी भी पर्पस के लिए दिया हो। चेक कर लीजिए मालिक एक बार, चेक कर लो मालिक एक बार, ओन्ड है हायर्ड है। सर सबसे ज्यादा एग्जाम में क्या पूछा जाता है, उसमें भी सबसे ज्यादा ओन्ड वाला कंटेंट पूछा जाता है आप लोगों के एग्जाम में। यस सर, नेक्स्ट आता है बेटा, नेक्स्ट आता है बेटा सेल ऑफ मूवेबल असेट। ये भी एक ऐसी चीज है जो एग्जाम में बहुत ज्यादा बार पूछी जाती है, इसलिए इसे भी इंपॉर्टेंट मार्क करके रखिएगा।
सैलरी का क्वेश्चन आता है तो ये आता ही आता है, सेल ऑफ मूवेबल असेट। कई बार ऐसा होता है एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को असेट सेल कर देता है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को क्या कर देता है, असेट सेल कर देता है। अभी असेट जो सेल किया जाता है सिंस अपना ही एम्प्लॉय है और तो उसे क्या किया जाता है, कम में सेल कर दिया जाता है, यानी मार्केट वैल्यू से कम में एम्प्लॉय को वो असेट मिल गया। It is a benefit in kind in the hands of employee. Yes, इसे तीन पार्ट में मोटे मोटे तौर पर डिवाइड किया जाता है। पहला कंप्यूटर एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, राइट, दूसरा कार, तीसरा अदर असेट। ये तीन ही फंक्शन में डिवाइड किया जाता है। पहला कंप्यूटर एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, दूसरा कार और तीसरा अदर असेट्स, राइट। अच्छा जी, यहाँ पे जब हम वर्ड यूज कर रहे हैं कंप्यूटर एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स का मतलब है कंप्यूटर रिलेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स, यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स का मतलब है computer related electronics. Sir computer related electronics कौन से होते हैं? कंप्यूटर रिलेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स कौन से होते हैं? प्रिंटर हो गया, स्कैनर हो गया, एटसेट्रा। यानी एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को एसी बेचा, क्या ये इलेक्ट्रॉनिक्स में आएगा? नहीं, ये कहाँ आएगा? अदर असेट्स में आएगा। I hope you are understanding this. Yes, employer ने एम्प्लॉय को क्या बेचा? असेट बेचा, तो ये कहाँ जाने वाला है बेटा? ये जाने वाला है अदर असेट्स के अंदर में, क्योंकि ये कंप्यूटर रिलेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं है। तो जब भी एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को कोई असेट बेचेगा हम उसे तीन पार्ट में क्लासीफाई करेंगे, या तो ये कंप्यूटर या कंप्यूटर रिलेटेड एसेसरीज है, या तो ये कार है, या सीधा सीधा ये अदर असेट्स है। अब यहाँ पे हमें सबसे पहले डेप्रीसिएशन रेट और डेप्रीसिएशन मेथड निकालने होंगे जो इनकम टैक्स ने दिए हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। अगर ये कंप्यूटर कंप्यूटर रिलेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स है तो डेप्रीसिएशन रेट फिफ्टीन, फिफ्टी परसेंट पकड़ा जाता है, कार के लिए ट्वेंटी परसेंट पकड़ा जाता है और अदर असेट्स के लिए टेन परसेंट पकड़ा जाता है। अदर असेट्स के लिए कितना पकड़ा जाता है? टेन परसेंट पकड़ा जाता है। डेप्रीसिएशन मेथड की अगर मैं बात करूं तो W D V, W D V, S L M, जी हाँ जी हाँ, अदर असेट्स के लिए जब हम कैलकुलेट करेंगे डब्ल्यू डी वी तो हम एस एल एम लेंगे। आते ये दो चीज़ की जरूरत पड़ती क्यों है? क्योंकि परक्विजिट कैलकुलेशन ही कुछ इस तरीके से होने वाला है। सबसे पहले क्या किया जाता है, एक्चुअल कॉस्ट, जितने में असेट एम्प्लॉयर ने खरीदा था वो लिया जाता है। इसकी डिटेल आपको प्रॉब्लम के अंदर में दी हुई होगी। तो एक्चुअल असेट जितने में एम्प्लॉयर ने लिया था वो पकड़ा जाता है, इसमें से डेप्रीसिएशन माइनस किया जाता है फॉर ईच कंप्लीटेड ईयर। वापस से सुनिएगा, डेप्रीसिएशन माइनस किया जाता है for each completed year, right. अच्छा जी, ध्यान से सुनना, अब क्या कह रहा हूं मैं। एक्चुअल कॉस्ट जो एम्प्लॉयर ने इनकर किया था इस असेट को एक्वायर करने के लिए, इसमें से डेप्रीसिएशन माइनस करेंगे फॉर ईच कंप्लीटेड ईयर जब से असेट लिया गया है। मतलब असेट की डेट से एग्जैक्ट वन साल पे ही हम वन ईयर कंप्लीट मानेंगे। यस, आपने कब ज्वाइन किया, डेट ऑफ ज्वाइनिंग से नहीं बात कर रहे हैं, असेट कब से लिया वहां से फॉर ईच कंप्लीटेड ईयर के लिए आपको क्या माइनस करना है, डेप्रीसिएशन माइनस करना है। So less depreciation for each completed year from the date of acquisition. Each completed year, मान लीजिए एक साल चार महीने हैं, ओनली वन ईयर का डेप्रीसिएशन माइनस होगा। एक साल ग्यारह महीने बीस दिन, ओनली वन ईयर का डेप्रीसिएशन माइनस होगा। कंप्लीटेड ईयर मंजे completed year. So actual cost less depreciation for each completed year minus करेंगे, क्या आएगा बेटा, डब्ल्यू डी वी आएगा।
राइट। अब ध्यान से सुनिए, जब डेप्रीसिएशन माइनस करेंगे हमारे मन में दो क्वेश्चन आएंगे। डेप्रीसिएशन का रेट क्या होगा बेटा? अगर ये कंप्यूटर रिलेटेड इलेक्ट्रॉनिक है डेप्रीसिएशन का रेट 50% लेना है, कार है तो 20% लेना है, अदर असेट्स है तो 10% लेना है। यहां तक कि मैं मान के चलता हूं कि इनकम टैक्स आपका एक बार पढ़ के हो गया होगा, आपका दिल गवाही देगा सर कंप्यूटर तो इलेक्ट्रॉनिक्स है 15% लगाओ, कार तो इलेक्ट्रॉनिक्स है 15% लगाओ, और अदर असेट्स के केस में एसएलएम क्यों लगा रहे हो सर? इनकम टैक्स सेक्शन 32 तो क्या आप कहता है डब्ल्यूडीवी कंप्यूट करने के लिए कहता है। याद रखिए आप सैलरी में हैं, पीजीबीपी में नहीं, कहीं का भी कहीं पे भी मिक्स करने का नहीं, राइट। यहां पे अपने रेट दिए हुए हैं और उसी रेट से आपको परक्विजिट्स कंप्यूट करना है, डेप्रीसिएशन नहीं। वो जो रेट आप याद रख रहे हैं ना वो डेप्रीसिएशन के लिए है। और अगर ऐसे रेट आपके मन में आ रहे होंगे तो कृपया अपनी एक टपली बजाएं और बोले कि मैं गलत हूं। समझ आ रहा है बात? यस। सो डेप्रीसिएशन रेट क्या रहेंगे? 50, 20 और 10। सर क्या ये रेट हमें याद रखना है? हाँ। सर ये रेट एग्जाम में दिए होंगे ना। सर मतलब इस तरह से ही सॉल्व करना पड़ेगा? हाँ, राइट। उसके बाद में डेप्रीसिएशन का मेथड क्या होगा? काम कंप्यूटर है तो वो डब्ल्यूडीवी, कार है तो डब्ल्यूडीवी, अदर एसेट है तो एसएलएम के बेसिस पे आपको क्या करना है, कंप्यूट करना है। तो एक्चुअल कॉस्ट लेना, एक्चुअल कॉस्ट में से डेप्रीसिएशन माइनस करना for each completed year from the date of acquisition. WDV आएगा, डब्ल्यूडीवी में से सेल वैल्यू माइनस करना, आपका आ जाएगा परक्विजिट। डब्ल्यूडीवी में से सेल वैल्यू माइनस करना, डब्ल्यूडीवी में से सेल वैल्यू माइनस करना तो आपका क्या आ जाएगा बेटा, परक्विजिट आ जाएगा। डब्ल्यूडीवी में से सेल वैल्यू माइनस करना तो आपका क्या आ जाएगा बेटा, परक्विजिट आ जाएगा। अब यहां मैं आपको कुछ बात दिखवाना चाह रहा हूं। क्या मैं कह सकता हूं परक्विजिट तभी आएगा when sale value is less than WDV? सोच के बताना हाँ या हाँ। क्या मैं ये कह सकता हूं दैट परक्विजिट तभी आएगा when the sale value is less than WDV? हाँ या ना? ऑब्वियसली यस। जब सेल वैल्यू डब्ल्यूडीवी से कम रहेगा तभी जाके तो आपको बेनिफिट हुआ, नहीं तो फिर बेनिफिट क्या हुआ? फिर तो बेनिफिट कंपनी को हो गया। अगर डब्ल्यूडीवी से ज्यादा कंपनी ने रिकवर कर लिया तो ये तो कंपनी को प्रॉफिट हो गया, आपको कौन सा प्रॉफिट हुआ? यस, तो परक्विजिट तभी आएगा when sale value is less than WDV। समझ में आ रही बात? परक्विजिट तभी आने वाला है, अदरवाइज परक्विजिट नहीं आने वाला। क्लियर है? एक बार देख लीजिए मालिक। रेगुलर बुक हो, मॉड्यूल हो, कोई भी हो, आपके पास फास्ट ट्रैक बुक ही क्यों ना हो, आपको ये जरूर होगा, एज इट इज होगा। प्लीज चेक कर लीजिए। ये अगर हो गया है तो आगे बढ़ेंगे।
Interest free and concessional loan, interest free and concessional loan बहुत फ्रीक्वेंट तो नहीं आता पर ओकेजनली आ जाता है, right. Interest free and concessional loan, employer employee को कई बार क्या करता है, लोन देता है। ये जो लोन दिया जाता है ये कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दिया जाता है एज कंपेयर टू मार्केट, इसीलिए एम्प्लॉय के हाथ में बेनिफिट आता है और एम्प्लॉय के हाथ में परक्विजिट माना जाता है। अगर लोन का अमाउंट ही ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज तक के है तो निल। यस, लोन अगर कोई स्पेसिफाइड डिसीज के लिए दिया गया है एम्प्लॉय या एम्प्लॉय की फैमिली के ट्रीटमेंट के लिए तो भी निल, यानी दो केस में परक्विजिट निल पकड़ा जाएगा। अगर लोन का अमाउंट ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज तक की है, लोन का अमाउंट ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज तक की है और दूसरा जो लोन है ये स्पेसिफाइड डिसीज के लिए दिया गया है तो ऐसे केस में परक्विजिट निल पकड़ा जाएगा। बाकी हर केस में, बाकी हर केस में क्या करना होगा, हमें देखना होगा कि जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है इज इट इक्वल टू और हायर देन एसबीआई रेट और लोअर देन एसबीआई रेट। यस, हमें चेक करना होगा कि हमारा जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट चेक करना होगा कि हमारा equal to the SBI rate है और हायर देन एसबीआई रेट है या लोअर देन एसबीआई रेट है। सर एसबीआई क्यों? एसबीआई को पैरामीटर बनाया गया है, ठीक है, इस चीज को चेक करने के लिए। एसबीआई का रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें कब चेक करना है? एसबीआई का रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें चेक करना है first day of previous year, मतलब आप लोगों के लिए एक चार दो हजार इक्कीस को जो एसबीआई का रेट रहेगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट, वो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको देना होगा। जनरली प्रॉब्लम में दिया जाता है, जनरली प्रॉब्लम में दिया जाता है। अब अगर आपका rate of interest, that is employer का rate of interest is equal to SBI rate और हायर देन एसबीआई रेट, बताइए एम्प्लॉय को कोई बेनिफिट हुआ? मार्केट से ले लेता इससे अच्छा तो। अगर उसका rate of interest is equal to SBI rate, बराबर है, अगर उसका rate of interest is equal to SBI rate या हायर देन एसबीआई रेट, तो एम्प्लॉय को कोई बेनिफिट हुआ क्या? Obviously the answer is no. Yes, यानी एम्प्लॉय को बेनिफिट कब होगा? When the rate of interest is lower than SBI rate. Yes, so if the amount, if the rate of interest is equal to और हायर देन एसबीआई रेट, तो ऐसे केस में परक्विजिट निल पकड़ा जाएगा। क्यों निल पकड़ा जाएगा? क्योंकि एम्प्लॉय को तो कोई बेनिफिट हुआ ही नहीं भाई साहब। Yes, if it is lower than SBI rate, अगर हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट जो एम्प्लॉयर ने चार्ज किया ये लोअर देन एसबीआई रेट है, तो परक्विजिट कैलकुलेट होगा। कैलकुलेट कैसे होगा? मैक्सिमम आउटस्टैंडिंग मंथली बैलेंस के बेसिस पे कैलकुलेट होगा, less anything recovered. Maximum monthly outstanding balance, जितना भी आपका बैलेंस है, बैलेंस इनटू डिफरेंशियल रेट किया जाता है। बैलेंस इनटू क्या किया जाता है? डिफरेंशियल रेट किया जाता है, राइट। सो मान लीजिए SBI rate is, SBI rate is six, let's say ten percent, while employer का जो रेट है ये है बेटा सिक्स परसेंट, तो आपका डिफरेंशियल रेट क्या हो गया? आपका डिफरेंशियल रेट हो गया फोर परसेंट। तो जो भी आपका मंथली बैलेंस है, जो भी आपका मंथली बैलेंस है into four percent into One by twelve, that is for that particular month, ये आपका क्या बन जाता है, परक्विजिट बन जाता है। और अगर आप साल भर का कैलकुलेट कर रहे हैं तो whatever is the outstanding amount, outstanding amount into four percent कर दीजिए, काम खत्म। आउटस्टैंडिंग अमाउंट इंटू फोर परसेंट कर दीजिए, काम खत्म, आपका परक्विजिट निकल जाएगा। यस और नो? सो वापस एक बार रिपीट कर लेते हैं। अगर लोन अमाउंट ट्वेंटी थाउजेंड तक के है, स्पेसिफाइड डिसीज के लिए है, निल, इक्वल टू और मोर देन एसबीआई रेट है आपका rate of interest, nil, less than है तो डिफरेंशियल रेट आपका परक्विजिट बनेगा। अब आप इसे मंथली कैलकुलेट करिए या आप इसे एनुअली कैलकुलेट कर लीजिए, अकॉर्डिंगली प्रॉब्लम में जैसी डिटेल्स दी है वैसा अडॉप्ट कर लीजिए। यस और नो? चलो जी मालिक, बहुत बढ़िया, राइट। आते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, आते हैं नेक्स्ट परक्विजिट के ऊपर। Next perquisite is meal facility. Next perquisite is meal facility. सबको समझ में आ रहा है? सभी वो जल्दी से बताएंगे हाँ या ना। पूरा अच्छे से रिवाइज हो रहा है बेटा? चलो, मील फैसिलिटी, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को कई बार फूड प्रोवाइड करता है, यस। अच्छा, यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, अगर ये टी एंड कॉफी है ड्यूरिंग ऑफिस आवर्स प्रोवाइड किया जा रहा है, वैल्यू क्या पकड़ा जाएगा? निल। वैल्यू क्या पकड़ा जाएगा? निल। अगर फूड रिमोट एरिया या ऑफशोर यूनिट्स में प्रोवाइड किया जा रहा है तो भी क्या होगा? निल। पहला, चाय कॉफी जो ऑफिस आवर्स के अंदर में इतने छोटे कैलकुलेशन सैलरी में ऐड नहीं किए जा सकते। दूसरा, जो सैलरी रिमोट एरिया, जो फूड रिमोट एरिया या ऑफशोर एरिया में प्रोवाइड किया जा रहा है, इसे भी क्या पकड़ा जाता है? निल पकड़ा जाता है। इसे भी क्या पकड़ा जाता है? निल पकड़ा जाता है। इसके अलावा अगर आपको नॉर्मल एरियाज के अंदर में फूड प्रोवाइड किया जा रहा है तो हम देखते हैं कि क्या उस फूड की cost per unit, cost per meal fifty rupees से ज़्यादा है या फिफ्टी रुपीज़ से कम है। ध्यान से सुनिएगा, कॉस्ट पर मील फिफ्टी रुपीज़ से ज़्यादा है या फिफ्टी रुपीज़ से कम है, हमें ये देखना पड़ता है। अगर कॉस्ट पर मील फिफ्टी रुपीज़ या उससे कम है, कॉस्ट पर मील फिफ्टी रुपीज़ या उससे कम है, तो nothing is taxable as perquisite. Cost per meal fifty rupees या उससे कम है तो nothing is taxable as perquisite. Cost per meal fifty rupees से ज्यादा है, कॉस्ट पर मील फिफ्टी रुपीज से ज्यादा है तो कॉस्ट पर actual cost to employer minus rupees fifty per meal, ये आपका क्या बनेगा? परक्विजिट बनेगा। Let me give you an example. मान लीजिए सत्तर रुपए की एक मील पड़ रही है एम्प्लॉयर को, एम्प्लॉयर सत्तर रुपए पर मील के हिसाब से पे कर रहा है, तो सेवेंटी इंटू रुपीज फिफ्टी तक के क्या है बेटा? एग्जाम्प्ट है। रुपीज ट्वेंटी क्या हो जाएगा? टैक्सेबल हो जाएगा, और इंटू नंबर ऑफ मील्स जितने दिन प्रोवाइड किया है वो मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, ये आपका परक्विजिट होगा। यस, इसको नंबर ऑफ मील्स के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, ये आपका परक्विजिट बन जाएगा। इतना अमाउंट सैलरी में ऐड कर देना टैक्सेबल बोल करके, इतना अमाउंट सैलरी में ऐड कर देना टैक्सेबल बोल करके, काम खत्म। Are you getting my point?
Yes, are you getting my point? अच्छा जी, एक और बात, मान लीजिए प्रॉब्लम में अगर नंबर ऑफ डेज नहीं दिए हुए हैं, नंबर ऑफ डेज नहीं दिए हुए हैं, याद करके बताओ, मैंने regular lecture, fine, fast track lecture, हर लेक्चर के अंदर में बताया है, अगर नंबर ऑफ डेज नहीं दिए रहे तो क्या करना, 300 एवरेज नंबर ऑफ डेज आपको लेने हैं, 300 एवरेज नंबर ऑफ डेज आपको क्या करने हैं, लेने हैं। याद आ रहा है मालिक, राइट? सो अगर नंबर ऑफ डेज प्रॉब्लम में नहीं दिए कि नंबर ऑफ डेज कितने दिन मील प्रोवाइड किया है, तो एवरेजली 300 डेज आपने अज्यूम करना और 300 डेज के बेसिस पे कैलकुलेशन कर लेना। यस, चलिए, अगर असेसी 115 बी ए सी ऑप्ट करता है तो ऐसे केस में मील वाला बेनिफिट जो रहेगा ये नहीं मिलता है, मील वाला जो बेनिफिट है ये क्या होता है, नहीं मिलता है। Is that done? चलिए कुछ और परक्विजिट्स पे आ जाते हैं, कुछ और परक्विजिट्स पे आ जाते हैं। कुछ ऐसे परक्विजिट है जो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय को ही टैक्सेबल है, उसके लिए आपको सबसे पहले स्पेसिफाइड एम्प्लॉय और नॉन स्पेसिफाइड एम्प्लॉय पढ़ना होगा। लॉजिकली स्पीकिंग आज हर एम्प्लॉय स्पेसिफाइड एम्प्लॉय की कैटेगरी में आ जाता है, आज हर एम्प्लॉय स्पेसिफाइड एम्प्लॉय की कैटेगरी के अंदर में आ जाता है, राइट। सो कैसे मैं आपको बताता हूं, हम किसे किसे स्पेसिफाइड एम्प्लॉय मानते हैं। स्पेसिफाइड एम्प्लॉय किस किस को मानेंगे? पहला, director who is an employee. अगर कोई डायरेक्टर है जो एम्प्लॉय है, हम इसे स्पेसिफाइड एम्प्लॉय मानते हैं, राइट। दूसरा, अगर किसी व्यक्ति का सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, that is 20% of voting power in the company, plus वो एम्प्लॉय भी है, तो हम इसे सब्सटैंशियल इंटरेस्ट माना जाता है, एम्प्लॉय विद सब्सटैंशियल इंटरेस्ट मानते हैं। मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास कंपनी का 20% ऑफ वोटिंग राइट है, प्लस वो एम्प्लॉय भी है, तो हम उसे क्या मानते हैं, स्पेसिफाइड एम्प्लॉय मानते हैं। तीसरा, इनकम जिसकी सैलरी, जिसकी सैलरी क्या कर रही हो, एक्सीड कर रही हो, कितने से, 50,000 से। अब आप सोच के देखिए, 50,000 जो है ये सैलरी के, ये है पर एनम वाले। अब किसी की भी बेसिक सैलरी 50,000 रुपये पर मंथ पर एनम से ऊपर बढ़ना ये कोई बड़ी बात नहीं है। मतलब अगर किसी की salary 5,000 रुपीज़ पर मंथ भी रही तो भी वो एनुअली 60,000 हो जाता है और वो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय बन जाता है। इसीलिए मैंने कहा आज मैक्सिमम एम्प्लॉय जो आते हैं वो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय की कैटेगरी में ही आते हैं। और कुछ परक्विजिट ऐसे होते हैं जो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय को ही टैक्सेबल होते हैं, कुछ परक्विजिट ऐसे होते हैं जो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय को ही टैक्सेबल होते हैं। यस, चलिए देखते हैं। मोटे मोटे तौर पे आप ये मान के चलिएगा कि हर एम्प्लॉय स्पेसिफाइड एम्प्लॉय होता है, और कुछ नहीं तो प्रॉब्लम के अंदर में कैसे पता चल जाएगा, उसके बेसिक सैलरी पे फोकस कर लेना। उसका बेसिक सैलरी एनुअली 50,000 से ऊपर है, मतलब वो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय है। फिर दिमाग लगाने का काम नहीं, ना प्रॉब्लम में लिखने का काम है ना नोट डालने का काम है। यस, चलिए आइए एक एक देखते हैं। स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल होने वाले परक्विजिट, स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल होने वाले परक्विजिट। सबसे पहले गैस, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी।
सबसे पहले gas water electricity facility, right. Employer employee को free gas, free water, free electricity facility देता है, राइट। ऐसे केस में सबसे पहले ये देखना होता है कनेक्शन किसके नाम से है। Connection is in the name of employer, connection is in the name of employee, connection is in the name of employer, connection is in the name of employee. अगर कनेक्शन एम्प्लॉयर के नाम पे है, अगर कनेक्शन एम्प्लॉयर के नाम पे है, राइट, तो it is taxable only to specified employee. अगर कनेक्शन एम्प्लॉयर के नाम पे है तो it is taxable only to specified employee. अगर कनेक्शन किसी और के नाम पे है, that is employ के नाम पे है, एम्प्लॉयर रीइंबर्स कर रहा है, तो it is taxable to all employ. Yes, अच्छा जी, अब दो बातें हो सकती है। हो सकता है गैस, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर एम्प्लॉयर खुद मैन्युफैक्चर कर रहा हो, या हो सकता है वो किसी और से हायर करके आपको प्रोवाइड कर रहा हो। यस, हो सकता है वो किसी और से हायर करके आपको प्रोवाइड कर रहा हो। दो बातें हो सकती है, या तो एम्प्लॉयर गैस वाटर इलेक्ट्रिसिटी खुद बना रहा हो, for example HP, Indane, yes, MSEB खुद ही बना रहे हैं, राइट, मैन्युफैक्चर्ड बाय एम्प्लॉयर, या दूसरा हायर्ड, हो सकता है किसी दूसरी कंपनी से ले लिया और आपको प्रोवाइड कर दिया एज ए एम्प्लॉय, राइट। ऐसे केस में अगर मान लीजिए, ऐसे केस में अगर मैन्युफैक्चर्ड है तो manufacturing cost per unit minus anything recovered, manufacturing cost per unit minus anything recovered. यही अगर किसी और से लिया तो actual cost to employer minus anything recovered, ये आपका क्या बनेगा, परक्विजिट बनेगा। ये आपका क्या बनेगा, परक्विजिट बनेगा। चेक कर लीजिए मालिक। Yes sir. So gas water electricity के बाद, गैस वाटर इलेक्ट्रिसिटी के बाद अब हम लोग आ गए हैं नेक्स्ट परक्विजिट के ऊपर, that is education facility. Education facility भी ऑल्टरनेटिव आंसर्स का शिकार है। क्या आपको पता है एजुकेशन फैसिलिटी भी ऑल्टरनेटिव आंसर्स का शिकार है? अगर समझ लीजिए एजुकेशन फैसिलिटी का जो कॉस्ट है ये 1000 पर मंथ से ऊपर नहीं जा रहा, एजुकेशन फैसिलिटी का जो कॉस्ट है ये 1000 पर मंथ से ऊपर नहीं जा रहा, तो इसे क्या पकड़ा जाता है, नील पकड़ा जाता है, राइट। अगर ये 1000 के ऊपर जा रहा है तो ये कंप्लीटली क्या किया जाता है, टैक्स किया जाता है, that is cost in the similar school minus anything recovered. अब एजुकेशन फैसिलिटी के केस में अगेन दो अल्टरनेटिव आंसर्स आते हैं। <coughs> एक हजार रुपए के ऊपर का पूरा अमाउंट क्या कर दिया जाता है, टैक्स कर दिया जाता है। दूसरा only the balance exceeding 1000 जो रहेगा वो टैक्स किया जाता है। इंस्टीट्यूट क्या फॉलो करता है, इंस्टीट्यूट हजार रुपए के ऊपर अगर कोई भी अमाउंट रहे तो उसे टोटली टैक्स करता है, माइनस एनीथिंग रिकवर्ड माइनस कर देता है। यस, माइनस एनीथिंग रिकवर्ड क्या कर देता है, वो माइनस कर देता है। यस, चलिए नेक्स्ट आते हैं बेटा ट्रैवलिंग फैसिलिटी के ऊपर। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को ट्रैवलिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, राइट। अच्छा, <coughs> ये जो ट्रैवलिंग फैसिलिटी है ये एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को प्रोवाइड कर रहा है, अगर ये एम्प्लॉय जो है, राइट, ये ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में ही है, that is the employer is engaged into transport business only, rail और एयर से प्रोवाइड किया जा रहा है तो निल। फॉर एग्जांपल आईआरसीटीसी अपने ही एम्प्लॉय को क्या करता है, रेलवे में ट्रैवलिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, उस एम्प्लॉय के हाथ में वो नील पकड़ा जाएगा। अदर्स के केस में whatever is the amount charge from public minus anything recovered, whatever is the amount charge from public minus anything recovered. Yes, इसके बाद in any other case, in any other case whatever is the actual cost to employer for such facility minus anything recovered. अगर एम्प्लॉयर ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी में नहीं है, जैसे मेरे जैसा एम्प्लॉयर, मैंने अपने एम्प्लॉय को अगर क्या किया, you know travelling facility provide की, तो whatever is the actual cost to employer minus anything recovered will be taxable as perquisite. अगर S S C 115 B A C opt करता है तो लीव ट्रैवल कंसेशन जो है इसका बेनिफिट प्रोवाइड होता नहीं। चलिए फिर आता है मेडिकल फैसिलिटी। मेडिकल फैसिलिटी को बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो मेडिकल फैसिलिटी हो जाती है इंपॉर्टेंट कैटेगरी में, मेडिकल फैसिलिटी हो जाती है फिर इंपॉर्टेंट कैटेगरी में। अब मेडिकल फैसिलिटी का परक्विजिट कैसे कैलकुलेट करेंगे, दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, in India, outside India. Medical facility provided in India, outside India. Medical facility provided in India, outside India. अगर आपको इंडिया में प्रोवाइड किया है, बड़ा सिंपल है, रीइंबर्समेंट टैक्सेबल, बाकी सब एग्जाम्प्ट, रीइंबर्समेंट टैक्सेबल, बाकी सब एग्जाम्प्ट। सो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में करवाया एग्जाम्प्ट, अप्रूव्ड हॉस्पिटल में करवाया exempt, hospital maintain by employer में करवाया एग्जाम्प्ट, कोई हेल्थ इंश्योरेंस ग्रुप इंश्योरेंस लिया एम्प्लॉय के लिए एग्जाम्प्ट। आपका जो रीइंबर्समेंट है, रीइंबर्समेंट इज टोटली टैक्सेबल, याद रखिएगा रीइंबर्समेंट इज टैक्सेबल। बाकी, बाकी के केस में जहां कहीं भी इलाज कराया इंडिया में पूरा का पूरा एग्जाम्प्ट कैटेगरी में डाल दिया गया है। अब अगर इलाज फॉरेन में करवाया तो एम्प्लॉयर ने तीन कॉस्ट बेयर किए होंगे, जरा याद करके देखना, जरा याद करके देखना। पहला ट्रैवल, स्टे, मेडिकल, इस तरह से हमने कुछ याद किया था, travel, stay, medical, employee plus उसके साथ साथ एक अटेंडी, दोनों के लिए ये एग्जम्पशन मिलता है। एम्प्लॉई प्लस उसके साथ साथ एक अटेंडी, दोनों के लिए ये एग्जम्पशन मिलता है। ट्रैवल कॉस्ट तभी टैक्सेबल है when GTI is up to 2 lakh. अगर GTI is up to 2 lakh nil पकड़ा जाता है, GTI is beyond 2 lakh तो जो ट्रैवल का कॉस्ट है वो परक्विजिट बोल के टैक्सेबल हो जाता है। जो ट्रैवल का कॉस्ट है वो परक्विजिट बोल के टैक्सेबल हो जाता है। लेकिन अगर आपकी ग्रॉस टोटल इनकम 2 लाख रुपीस तक के है तो ट्रैवल का कॉस्ट टैक्सेबल नहीं है। मेडिकल और स्टे उतना एग्जाम्प्ट होता है जितना आरबीआई ने बोला। मेडिकल और स्टे उतना एग्जाम जितना आरबीआई ने बोला। तो मान लीजिए मेडिकल और स्टे के ऊपर खर्चा हुआ 3 लाख रुपीस, इसमें से आरबीआई ने बोला 2 लाख ही एग्जाम्प्ट, तो 1 लाख रुपीस परक्विजिट बोल के टैक्सेबल हो जाएगा। 1 लाख रुपीस परक्विजिट बोल करके क्या हो जाएगा बेटा, टैक्सेबल हो जाएगा। यस, चेक कर लीजिए मालिक।
चेक कर लो, medical facility, is that done? Yes और नो? से यस। चलिए, तो ये एक और परक्विजिट था। देखिए परक्विजिट की लिस्ट सबसे बड़ी है, अदरवाइज आपको सैलरी बहुत इजी जाएगा। जहां आपको डिफिकल्टी आती है वो है परक्विजिट्स के अंदर में ही। यस, पर अभी भी परक्विजिट हमारे खत्म नहीं हुए हैं मालिक, रुक जाओ, अभी भी परक्विजिट हमारे खत्म नहीं हुए हैं। अभी हमें पढ़नी होगी पूरी fully exempted list of perquisite, fully exempted list of perquisite. इसमें से भी कुछ चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। पहला, tea and coffee during office hours. Tea and coffee during जो ऑफिस आवर्स के अंदर में मिल रही है टोटली एग्जाम्प्ट है। Free meals in remote area या ऑफशोर यूनिट, ऑफशोर यूनिट या रिमोट एरिया के अंदर में जो फ्री मील्स मिल रहा है टोटली एग्जाम्प्ट। यस, परक्विजिट्स जो रिसीव कर रहे हैं Indian citizen outside India from Indian government, Indian government Indian citizen को आउटसाइड इंडिया अलाउंस या परक्विजिट दे रही है, ये टोटली क्या है बेटा, एग्जाम्प्ट है। Employers contribution to staff group insurance scheme, अगर कोई स्टाफ ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम के अंदर में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट कर रहा है totally exempted as perquisite. Education facility up to 1000 rupees, interest free loan up to 20,000 rupees, ये तो हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं बेटा, येस और no. Computer and laptop given for any purpose, official और personal purpose, totally exempted as perquisite. Yes, transfer without consideration a movable asset, yes, after being use for a period of 10 years. अगर कोई मूवेबल एसेट एम्प्लॉयर ने 10 साल यूज कर लिया, उसके बाद एम्प्लॉय के हाथ में पकड़ा दिया, not taxable as perquisite. Travelling facility to railway और एयरलाइन, रेलवे और एयरलाइन के जो एम्प्लॉय होते हैं इनकी जो ट्रैवलिंग फैसिलिटी होती है ये टोटली एग्जाम्प्ट है। Rent free official accommodation for house, for high court and supreme court जजेस, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो जजेस होते हैं इनको जो अलाउंस दिए जाते हैं या जो स्टे प्रोवाइड किया जाता है ये टोटली क्या है बेटा, एग्जाम्प्ट है। Yes, convenience facility between office to home, जो ऑफिस टू होम के लिए शटल सर्विस होती है ये टोटली क्या किया गया है, एग्जाम्प्ट किया गया है। अगर एम्प्लॉय को अकोमोडेशन प्रोवाइड किया जाता है होटल में up to 15 days, hotel accommodation provide किया गया है up to 15 days on transfer, तो ये एग्जाम्प्ट है। Yes, interest free loan provide किया गया है मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए, तो ये भी क्या है बेटा, एग्जाम्प्ट है। Yes, periodicals and journals provide किए गए हैं एम्प्लॉय को, टोटली एग्जाम्प्टेड परक्विजिट की कैटेगरी में आ जाएंगे। यस, मैक्सिमम हम लोग ऑलरेडी टैक्सेबल परक्विजिट के साथ पढ़ चुके हैं, तो आपको दोबारा इसको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अभी भी परक्विजिट खत्म नहीं हुआ मामा, इतने जल्दी रुकना नहीं है, अभी भी परक्विजिट खत्म नहीं हुए हैं। हाँ, अब परक्विजिट का सबसे बड़ा पार्ट आएगा आर एफ ए, ध्यान से सुनिएगा, आर एफ ए। चलो वेरी गुड एवरीबॉडी, याद करके देखो आर एफ ए, यहीं पे तो हम लोगों ने बोलना चालू किया था बच्चों, सैलरी बोले तो हाँ वही वाला पार्ट आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, वही वाला पार्ट आ रहा है मालिक, वही वाला पार्ट आ रहा है। याद करके देखिए, दो डिफरेंस थे, याद करो, एक था एच आर ए, एक था आर एफ ए, याद है तुम्हें, राइट। अगर घर दे दिया क्या बोलेंगे हम, आर एफ ए। अगर पैसा दे दिया कि कहीं पे भी जाके रह लो तो हम क्या बोलेंगे, H R A. So R F A और एच आर ए में क्या बड़ा फर्क है? एच आर ए में आपको कैश मिल जाता है, आप अपना घर का अकोमोडेशन खुद देखते बैठो, यस। और आर एफ ए के अंदर में आपको रेसिडेंशियल अकोमोडेशन ही प्रोवाइड कर दिया जाता है, राइट। इसे हम रेंट फ्री अकोमोडेशन भी कहते हैं। अगर भूले नहीं हो तो रजिस्टर खोलो, रजिस्टर खोल करके वो प्यारा सा चार्ट निकालो, चार्ट में सब कुछ ध्यान में आएगा। यस, आर एफ ए के अंदर में हमने सबसे पहले दो चार्ट बनाया था, याद करके देखो कौन सा, अनफर्निश्ड और फर्निश्ड। याद आ रहा है तुमको? अरे नालायक को कुछ तो याद कर लो जीवन में। अनफर्निश्ड और फर्निश्ड ऐसा दो बड़ा चार्ट बनाया था, राइट। फर्निश्ड के केस में हम लोगों ने क्या किया था, जरा याद करके देखो। फर्निश्ड के केस में हम लोगों ने दिया था value as per unfurnished, value as per unfurnished. हमें अनफर्निश्ड का ही वैल्यू लेना पड़ता है, यानी अनफर्निश्ड को तो याद रखना जरूरी है, अनफर्निश्ड को तो याद रखना जरूरी है। इसमें हमने किया था ऐड, क्या ऐड किया था, फर्नीचर। जब हम फर्निश्ड की बात कर रहे हैं तो खाली घर में फर्नीचर को ऐड कर दो। अब अगर फर्नीचर ओन्ड होगा तो क्या करेंगे, टेन परसेंट, कोई भी movable asset ten percent of actual cost, कोई भी movable asset ten percent of actual cost. और अगर हायर्ड होगा तो actual hire charges. Yes, so value as per unfurnished plus furniture का कॉस्ट ऐड कर दो खाली घर के अंदर में। ओन्ड होगा तो ten percent of actual cost, hired होगा तो एक्चुअल हायर चार्जेस। यस, इसमें से एम्प्लॉय की सैलरी से अगर कुछ रिकवर किया होगा तो वो माइनस कर दो, जो भी बच गया बैलेंस इसको परक्विजिट कह देते हैं हम लोग। सो अनफर्निश्ड का वैल्यू बड़ा क्लियर है, वैल्यू एज पर अनफर्निश्ड देखिए जरा इधर। यस, फर्निश्ड अकोमोडेशन के केस में बड़ा क्लियर है, फर्निश्ड अकोमोडेशन के केस में बड़ा क्लियर है, वैल्यू एज पर अनफर्निश्ड, इसमें फर्नीचर का वैल्यू ऐड कर दो, ओन्ड होगा तो टेन परसेंट ऑफ एक्चुअल कॉस्ट, कोई भी मूवेबल असेट ओन्ड कर रहा है, एम्प्लॉय को यूज करने दे रहा है, ten percent of actual cost, hire होगा तो actual hire charges minus anything recovered, क्या बन जाएगा बेटा, परक्विजिट बन जाएगा। लेकिन इनको भी पढ़ने के लिए पहले पढ़ना तो अनफर्निश्ड पड़ेगा ही। अनफर्निश्ड में कितने पार्ट बनाए थे मेरे को कुछ याद नहीं आ रहा, मेरे को कुछ याद नहीं आ रहा। Government employee, non government employee, क्या तुम्हें याद है? गवर्नमेंट एम्प्लॉय और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय, ये दो पार्ट बनाए थे हम लोगों ने। गवर्नमेंट एम्प्लॉय में हमने देखा था licence fees minus anything recovered. Government employee जो होते हैं इनके केस में इनको एम्प्लॉय क्वार्टर्स दिए जाते हैं, गवर्नमेंट क्वार्टर्स दिए जाते हैं। तो गवर्नमेंट क्वार्टर्स का ना लाइसेंस फीस होता है, प्रॉब्लम में दिया होता है, टेंशन का काम नहीं, put the value get the answer, licence fees minus anything recovered. Yes, so अगर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, अगर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, यस, यूनियन या स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय है, licence fees minus anything recovered क्या माना जाएगा बेटा, परक्विजिट माना जाएगा। क्या माना जाएगा बेटा, परक्विजिट माना जाएगा। यस और नो।
सो अनफर्निश्ड अगर होगा तो government employ, non government employ और फर्निश्ड। याद आ रहा है ये पूरा चार्ट इस तरह से था। गवर्नमेंट एम्प्लॉय होगा तो whatever is the licence fees, problem में लाइसेंस फीस दी होगी, माइनस एनीथिंग रिकवर्ड कर देना, काम खत्म। लेकिन एग्जामिनर आपको यहाँ टेस्ट नहीं करेगा, वो आपको नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय में टेस्ट करेगा। यस, नॉन गवर्नमेंट के अंदर में तीन बातें थी, अकोमोडेशन ओन्ड हो सकता है, हायर्ड हो सकता है, होटल में भी हो सकता है। याद आ रहा है क्या कुछ जीवन में? यस, अकोमोडेशन के तीन पार्ट हो सकते हैं, ओन्ड हो सकता है, हायर्ड हो सकता है, होटल में भी हो सकता है। अगर अकोमोडेशन ओन्ड है, अगर अकोमोडेशन ओन्ड है तो हमें क्या चेक करना पड़ेगा, परक्विजिट कैसे निकलेगा? हमें क्या चेक करना पड़ेगा, परक्विजिट कैसे निकलेगा? ये डिपेंड करेगा, ये डिपेंड करेगा कि जिस सिटी में अकोमोडेशन दिया जा रहा है, जिस सिटी में अकोमोडेशन दिया जा रहा है वहाँ का, वहाँ का पॉपुलेशन क्या है, वहाँ का पॉपुलेशन चेक करना पड़ेगा। अगर ओन्ड होगा तो हमें जिस सिटी में अकोमोडेशन दिया जा रहा है वहाँ का पॉपुलेशन चेक करना पड़ेगा। अब पॉपुलेशन के तीन क्राइटेरिया थे अगर आपको याद हो तो। यस, बिलो टेन लाख, बराबर है, टेन लाख से कम, बिलो टेन लाख का population, population is exceeding ten lakh but less than twenty five lakh and population is exceeding twenty five lakh. ऐसे तीन क्राइटेरिया थे क्या, जरा याद करके देखना वाला, राइट right? अगर नॉन गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट है, अकोमोडेशन ओन्ड है, हायर्ड है या होटल है, ओन्ड है तो हमें चेक करना पड़ेगा पॉपुलेशन कहाँ है। पॉपुलेशन के तीन क्राइटेरिया थे, less than ten lakh, ten lakh to twenty five lakh and beyond twenty five lakh. Yes, अगर पॉपुलेशन लेस देन टेन लाख होगा, अगर पॉपुलेशन कैसा होगा बेटा, लेस देन टेन लाख होगा तो हमें seven point five percent of salary as perquisite लेना है। यस, अगर टेन टू ट्वेंटी फाइव लाख है तो टेन परसेंट ऑफ सैलरी हम लोग को क्या लेना है, परक्विजिट लेना है। और अगर ये ट्वेंटी फाइव लाख के ऊपर है तो फिफ्टीन परसेंट ऑफ सैलरी हम लोग को क्या लेना है, परक्विजिट लेना है। और इन तीनों में से माइनस एनीथिंग रिकवर्ड माइनस कर देना है। इन तीनों में से एनीथिंग रिकवर्ड हमने क्या कर देना है, माइनस कर देना है। यस और नो, राइट। सो पॉपुलेशन के बेसिस पे आपका परक्विजिट कैलकुलेट हो रहा है। वापस से देखिएगा, अगर अकोमोडेशन एम्प्लॉयर ने ओन करके रखा है और वही अकोमोडेशन एम्प्लॉय को यूज करने के लिए दिया है, राइट, तो पॉपुलेशन के बेसिस पे आपका परक्विजिट कैलकुलेट होगा। पॉपुलेशन अगर 25 लाख के ऊपर है तो 15% ऑफ सैलरी, 10 टू 25 लाख है तो 10% ऑफ सैलरी और लेस देन 10 लाख है तो 7.5% ऑफ सैलरी। अब आप ये पूछेंगे कि सर सैलरी बोले तो आरएफए के लिए सैलरी बोले तो basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowances. याद करके देखना, यहीं पे सैलरी का सबसे बड़ा डेफिनेशन था, basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowances. वापस से बोलो, basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowances, सब इसके अंदर में क्या करना है, ऐड करना है। ये जो सैलरी होगा इसका 10, 15 या 7.5% आपको लेना है, माइनस एनीथिंग रिकवर्ड। याद आ रहा है क्या तुमको?
यस, तो बच्चों सैलरी बोले तो basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowance. DA जो लोगे वो रिटायरमेंट पर्पस वाला होगा। यस, डीए जो लोगे वो रिटायरमेंट पर्पस वाला होगा, कमीशन जो होगा वो परसेंटेज बेस्ड ऑन टर्नओवर वाला होगा। गेम ओवर, राइट। अगर अकोमोडेशन हायर्ड है, अगर अकोमोडेशन हायर्ड है, मैक्सिमम टाइम तुमको जो क्वेश्चन आएगा वो हायर्ड पे आएगा। मैंने देखो चार्ट में इंपॉर्टेंट मार्क कराया है, देख लो पहले इंपॉर्टेंट है या नहीं है, देखो इंपॉर्टेंट है या नहीं है, राइट। सो अगर हायर्ड होगा, अगर हायर्ड होगा तो whatever is the actual hire charges और 15% of salary whichever is lower minus anything recovered is perquisite. Actual और 15% of salary whichever is lower minus anything recovered is equal to perquisite, is equal to perquisite. यानी हमें एक्चुअल कितना रेंट पे किया है वो 15% ऑफ सैलरी, इन दोनों में से जो भी कम रहेगा माइनस एनीथिंग रिकवर्ड, ये आपका क्या बनेगा, परक्विजिट बनेगा। यस, ये आपका क्या बनेगा, परक्विजिट बनेगा। सर यहाँ पे सैलरी का मीनिंग, सैलरी का मीनिंग तो वही है ना जो जन्मों से चला आ रहा है, basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowance. Clear, right. अगर होटल में दिया तो अप टू 15 डेज तो आपको नील ही पकड़ना है, अप टू 15 डेज तो आपको नील ही पकड़ना है। बियॉन्ड 15 डेज, बियॉन्ड 15 डेज आपको पकड़ना है 24% ऑफ सैलरी। बियॉन्ड 15 डेज आपको पकड़ना है 24% ऑफ सैलरी। सैलरी का मतलब अरे वही है ना जनाब, basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowance. Yes, चलो आओ इधर देखो, अगर अकोमोडेशन ओन्ड किया है, पॉपुलेशन चेक करना, पॉपुलेशन बियॉन्ड 25 लाख है तो परक्विजिट मानेंगे 15%, 10% और 7.5%। इस किसका बेटा, सैलरी का। सर पॉपुलेशन कैसे देखना है, पॉपुलेशन देखना है as per last census. Population कैसा देखना है बेटा, as per last census. Sir problem में पॉपुलेशन दी हुई ना हो तो क्या अज्यूम करें, मोर देन 25 लाख अज्यूम करना, नोट लिख के आ जाना। इंडिया का पॉपुलेशन इतना तो होगा ही कि हर जगह पे 25 लाख से ऊपर लोग हो। यस, तो आपने अजम्पशन लेना और अजम्पशन लिख करके आ जाना, तीनों में से जो भी रहेगा। जाहिर सी बात है आप सिटी टू सिटी पॉपुलेशन को अज्यूम करना होगा। अगर आपको सिटी मुंबई दी होगी तो ये अजम्पशन लेस देन 10 लाख वाला तो इलॉजिकल रहेगा, तो आपको सिटी देखना होगा, अगर सिटी दी है, पॉपुलेशन देखना होगा, दोनों नहीं दिया है तो अजम्पशन लिख के आ जाने का, टेंशन नहीं लेने का। यस, अच्छा जी, अकोमोडेशन अगर हायर किया होगा, अकोमोडेशन अगर हायर किया होगा तो लोअर ऑफ 15% ऑफ सैलरी और अमाउंट एक्चुअली पेड। अगर होटल में होगा up to 15 days nil, beyond 15 days 24% of salary minus anything recovered, 24% of salary minus anything recovered. याद आ रहा है आपको? चलो जी मालिक, Salary का मतलब क्या है मालिक यहाँ पे? Basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowances. Clear है मालिक? ओके। इसके बाद आता है मोटर कार, हमें भूलना नहीं है मोटर कार। सर मतलब अब भी जीवन में कुछ बाकी है? अरे अभी तो चालू हुआ है बेटा, अभी तो चालू हुआ है, अभी रिटायरमेंट बेनिफिट बाकी है, बेसिक्स वाले अलाउंसेस वाले पार्ट बाकी है, डिडक्शन वाले पार्ट बाकी है, भूलना नहीं है, ये तो सिर्फ परक्विजिट परक्विजिट के गेम चल रहा है। Yes, valuation of motor car, motor car and other vehicle. Motor car अगर दी है तो पहले चार्ट याद करो बेटा, चार्ट बनाया था, car, it's not a car, it's a car. Example दिया था, एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को सनी दिया, एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को सनी दिया तो उस केस में क्या होगा, याद करके देखो बेटा, राइट। सो हमने दो पार्ट बनाए थे, कोई बता सकता है चार्ट में दो पार्ट कौन कौन से बनाए होंगे? यस, मोटर कार अगर है तो मोटर कार सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कौन ओन करता है, owned by employer, owned by employee, याद आ रहा है तुम लोग को? यस, ओन्ड के बाद इसे हमें देखना होगा यूज कौन कर रहा है उसे। ओन तो सनी को कोई भी कर सकता है, यूज कौन करता है सनी को, ये इंपॉर्टेंट है। Sunny it's a car, Nissan Sunny की बात चल रही है यहाँ पे, ठीक है। So used by employer, used by employee, that is owned by employer, बराबर है। मेंटेन कौन कर रहा है? When I say used I mean maintained by employer and maintained by employee, right. अगर एम्प्लॉयर मेंटेन कर रहा है तो तीन बातें हो सकती है, ऑफिशियल पर्पस, पर्सनल पर्पस या बोथ, बराबर है। अगर कार ओन कर रहा है एम्प्लॉयर, कार को मेंटेन भी कर रहा है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय को दिया है, तो ये तीन पर्पस हो सकते हैं, ऑफिशियल पर्पस हो सकता है, पर्सनल पर्पस हो सकता है या बोथ पर्पस भी हो सकते हैं। यस, उस कार के बोथ पर्पस भी हो सकते हैं। जरा याद करके देखो, car owned by employer, Sunny owned by employer, maintained by employer, employer ही उसे क्या कर रहा है, मेंटेन कर रहा है, पर ये ऑफिशियल पर्पस के लिए है। अब बताओ, जब सनी ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज हो रही है तो आपको तो कोई बेनिफिट हुआ ही नहीं सनी, निसान सनी का, तो ऐसे केस में क्या मैं कह सकता हूँ आपका परक्विजिट नील ही होना चाहिए? अरे आपको तो कोई बेनिफिट मिला ही नहीं ना सरकार, जब आपको कोई बेनिफिट मिला ही नहीं तब तो मैट्रिक खत्म हो गया, जब आपको कुछ मिला ही नहीं तो आपका बेनिफिट तो नील ही हुआ। यस, अगर पर्सनल पर्पस के लिए है तो आप सोच के देखिए, मूवेबल असेट पर्सनल पर्पस के लिए क्या मैं कह सकता हूँ, टेन परसेंट ऑफ एक्चुअल कॉस्ट, ये तो हम पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं, ten percent of actual cost plus maintenance charges if any minus anything recovered. Ten percent of car, ten percent of actual cost plus maintenance charges minus anything recovered, क्योंकि है तो वो एम्प्लॉयर की कार, तो आपको तो सिर्फ दस परसेंट ही उसका परक्विजिट टैक्सेबल होगा ना। यस, अगर बोथ पर्पस के लिए यूज किया जा रहा है, अगर बोथ पर्पस के लिए यूज किया जा रहा है तो हम कैपेसिटी चेक करेंगे, सनी का कैपेसिटी चेक करेंगे। सर सनी का कैपेसिटी, हाँ कार का कैपेसिटी, हम कार का सीसी चेक करेंगे। सर सीसी क्यूबिक कैपेसिटी बोला जाता है इसे, क्या बोला जाता है बोलो जल्दी से, क्यूबिक कैपेसिटी चेक करना पड़ेगा हमको। यस, कार अगर अप टू 1.6 लीटर, इसे 1600 भी कहा जाता है। कार अगर 1.6 लीटर तक के है, कार अगर 1.6 लीटर तक के है या बियॉन्ड 1.6 लीटर्स है, अगर ये अप टू 1.6 लीटर्स तक के है, अगर ये अप टू 1.6 लीटर तक के है तो 1800 पर मंथ ये क्या माना जाएगा, परक्विजिट माना जाएगा। कार पे कितना खर्चा किया जा रहा है, इररेलेवेंट। कार पे कितना खर्चा किया जा रहा है, irrelevant. 18,000 per month plus 900 per month for chauffeur if given, 900 per month for chauffeur if given. अगर ये बियॉन्ड 1.6 लीटर्स है, अगर ये बियॉन्ड 1600 की कैपेसिटी होगा तो 2400 rupees per month plus 900 per month for chauffeur if given. Yes, सबसे ज्यादा एग्जाम में अगर कुछ पूछा जाता है तो वो ये पूछा जाता है up to 1600 litres. Yes, car employer की है, मेंटेन भी एम्प्लॉयर कर रहा है, तीन पर्पस देखे जाएंगे, ऑफिशियल, पर्सनल एंड बोथ, ये पर्पस देखे जाएंगे, ऑफिशियल, पर्सनल एंड बोथ, ये पर्पस देखे जाएंगे। ऑफिशियल होगा तो नील, पर्सनल होगा तो 10% cost plus maintenance charges minus anything recover, both होगा तो सीसी चेक करना। सीसी अगर अप टू 1.600 होगा तो 1800 per month plus 900 per month. Yes, beyond 1.6 litre होगा तो 2400 per month plus 900 per month. Yes, for chauffeur if given. अब कुछ बातें, अगर आपको सीसी दिया ही नहीं है तो ऐसे केस में आपको क्या लेना है, बिलो 1.6 लीटर ले लेना है। अगर आपको प्रॉब्लम में सीसी नहीं लिखा हुआ है, क्लियर, बिलो 1.6 लीटर्स ले लेना है। यस, अगर आपको ये नहीं बताया है कि शॉफर दिया है या नहीं दिया है, assume not given, assume not given. Yes, अगर आपको प्रॉब्लम ने ये नहीं बताया कि शॉफर दिया है या नहीं दिया है, अज्यूम नॉट गिवन, आपको दिया ही नहीं गया है ये मान लेना है, अज्यूम कर लेना है। तो जब तक आपको शॉफर की डिटेल्स ना दी हो, ये 900 पर मंथ ऐड करने की जरूरत नहीं है। यस, जब तक आपको कोई डिटेल्स ना दी हो, आपको ये समझ लेना है कि सिर्फ सनी दिया है, सनी के साथ ड्राइवर नहीं दिया है। यस, ये आपको अज्यूम कर लेना है। अगर कार एम्प्लॉयर की है, मेंटेन एम्प्लॉय करता है और पर्पस बोथ है, अगेन पर्पस बोथ है, तो ऐसे केस में आपको अगेन सीसी चेक करना पड़ेगा। सीसी 1.6 लीटर्स तक के है तो 600 per month plus 900 per month.
ये आपका परक्विजिट माना जाएगा। अगर गाड़ी का कैपेसिटी बियॉन्ड 1.6 लीटर है तो 900 पर मंथ प्लस 900 पर मंथ आपको क्या करना होगा, लेना होगा। ये जो 900 रुपीस है ये क्या ऐड कर रहे हैं हम, शॉफर ऐड कर रहे हैं। याद रखें शॉफर हमें तभी ऐड करना है जब प्रॉब्लम के अंदर में दिया होगा, नहीं तो ऐड करने की जरूरत नहीं है। तो 600 पर मंथ आपका परक्विजिट माना जाएगा या 900 पर मंथ परक्विजिट माना जाएगा अगर कार एम्प्लॉयर की है और खर्चा एम्प्लॉय करता है तो। यस बेटा, चलो आकर के देखते हैं। So car is owned and maintained by employer, owned भी by employer, maintained by employer है, ऑफिशियल पर्पस होगा नील, प्राइवेट पर्पस होगा 10% of actual cost plus running maintenance charges minus anything recovered. Partly official partly personal purpose के लिए होगा तो बिलो 1.6 लीटर है तो 1800 पर मंथ टैक्सेबल अमाउंट होगा, अबव 1.6 लीटर है तो 2400 पर मंथ आपका टैक्सेबल अमाउंट होगा। यस, अगर कार ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है, मेंटेन्ड बाय एम्प्लॉय है, official purpose nil, personal purpose 10% minus anything recovered, बाकी बोथ पर्पस के लिए होगा, बिलो 1.6 लीटर होगा तो 600 पर मंथ, अबव 1.6 लीटर होगा तो 900 per month. If 9 chauffeur is also provided, 900 per month add कर देना है। यस, अब आते हैं दूसरे पार्ट पे। यहाँ तक के सबको समझ में आ गया, हाँ या ना? अब आते हैं दूसरे पार्ट पे। कार एम्प्लॉय की है, खर्चा भी एम्प्लॉय कर रहा है, maintained by employee, maintained by employee, car भी एम्प्लॉय की, खर्चा भी एम्प्लॉय कर रहा, परक्विजिट क्या होगा, नील। अब जब सब कुछ ही खुद कर रहे हो, एम्प्लॉयर से कुछ मिल ही नहीं रहा तो टैक्स क्या करोगे? एम्प्लॉयर से कुछ मिल ही नहीं रहा है तो टैक्स क्या करोगे, राइट? यही अगर मेंटेन्ड बाय एम्प्लॉयर है तो गाड़ी एम्प्लॉयर की, गाड़ी एम्प्लॉय की, खर्चा कौन कर रहा है, एम्प्लॉयर कर रहा है। तो ऐसे केस में तीन पर्पस हो सकते हैं, ऑफिशियल हो सकता है, पर्सनल हो सकता है या बोथ हो सकता है। अगेन तीन बातें हो सकती है। गाड़ी एम्प्लॉय की खर्चा कौन कर रहा है, एम्प्लॉयर। गाड़ी एम्प्लॉय की खर्चा कौन कर रहा है, एम्प्लॉयर। अगेन तीन बातें हो सकती है, ऑफिशियल, पर्सनल और बोथ। ऑफिशियल होगा तो क्या पकड़ना होगा, नील। पर्सनल होगा तो क्या लेना होगा, actual cost to employer minus anything recovered. अगर यस, अगर पर्सनल पर गाड़ी एम्प्लॉय की खर्चा एम्प्लॉयर कर रहा है, मतलब actual cost to employer minus anything recovered, ये हम क्या मानेंगे, परक्विजिट मानेंगे। यस सर, पर गाड़ी तो एम्प्लॉय की, खर्चा तो एम्प्लॉयर कर रहा है, something is receive from employer, perquisite बनेगा ही बनेगा। यस, अगर बोथ पर्पस के लिए यूज किया जा रहा है, अगर क्या किया जा रहा है, बोथ पर्पस के लिए यूज किया जा रहा है, तो ऐसे केसेस के अंदर में whatever is the actual cost to employer, right, minus 1800 per month या 2400 पर मंथ माइनस किया जाएगा। याद रखें यहाँ जितना टैक्सेबल था ना, यहाँ उतना क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, यहाँ उतना क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है। चेक करके देखना मालिक, right. Car owned and maintained by employee, nothing is taxable. Car owned by, यहाँ एम्प्लॉय चाहिए, car owned by employee and maintained by employer, right. Official होगा नील, पर्सनल होगा एक्चुअल कॉस्ट, बोथ पर्पस होगा एक्चुअल कॉस्ट में से 1800 या 2400 माइनस करना depending upon CC, 900 per month और माइनस करना अगर चौफर भी प्रोवाइडेड होगा, फाइनली टैक्सेबल परक्विजिट आ जाएगा। यस, एक बार ये भी देख लीजिए मालिक, इज दैट डन? अच्छा, कार के अलावा अगर कोई अदर गाड़ी दी होगी, अगर कार के अलावा कोई अदर गाड़ी दी होगी तो ऑफिशियल पर्पस है तो नील पकड़ा जाएगा, प्राइवेट पर्पस है तो whatever is the actual cost to employer वो पकड़ा जाएगा, राइट। अगर बोथ पर्पस के दिया है, whatever is the actual cost to employer minus 900 per month लिया जाएगा एज एग्जम्पशन। यस, बहुत बढ़िया बेटा। यानी आप सोच करके देखो, परक्विजिट परक्विजिट में हमने क्या क्या पढ़ा, परक्विजिट परक्विजिट में हमने क्या पढ़ा, हमने आरएफए पढ़ लिया, हमने कार पढ़ लिया, हमने गिफ्ट पढ़ लिया, हमने ईसॉप पढ़ लिया, हमने एजुकेशन फैसिलिटी पढ़ ली, ठीक है, इंटरेस्ट फ्री लोन पढ़ लिया, राइट। इसके बाद में गैस वाटर इलेक्ट्रिसिटी पढ़ लिया, ट्रैवल पढ़ लिया, यस, क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी पढ़ ली, क्लब फैसिलिटी पढ़ ली। इसके बाद में हम लोगों ने मील फैसिलिटी पढ़ ली, इंटरेस्ट फ्री कंसेशनल लोन वाली फैसिलिटी पढ़ ली, इंटरेस्ट फ्री कंसेशनल लोन वाली फैसिलिटी पढ़ ली। इसके बाद हम लोगों ने मेडिकल फैसिलिटी भी कंप्लीट कर लिया। क्या कंप्लीट कर लिया बेटा? मेडिकल फैसिलिटी भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। याद आ रहा है क्या? हाँ या ना? एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से 1 2 3 4 5 ये सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, परक्विजिट्स में ये सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। यस, यस और नो, जल्दी से बताइए। डन है बेटा? चलो आओ।
राइट। अब इसके बाद, इसके बाद राइट आपने परक्विजिट्स देख लिया अभी। अब इसके बाद हम रिटायरमेंट बेनिफिट्स पे अभी नहीं जा रहे, वो प्रोविडेंट फंड, ग्रेचुटी, वो सब एक साथ करेंगे, वो सब रिटायरमेंट बेनिफिट में आ रहा है, वो सब एक साथ करेंगे। अब हम जा रहे हैं डिडक्शंस के ऊपर। अब हम जा रहे हैं किसके ऊपर? डिडक्शंस के ऊपर। जैसे आप परक्विजिट जैसा हैवी चैप्टर निपटाओ, परक्विजिट से सीधा डिडक्शन में घुस जाओ, ये क्या करेगा, ये आपके परक्विजिट के इतने बड़े प्रेशर को जो आपने अभी क्लियर किया है, ये आसानी से आराम कर देगा, ये थोड़ा सा डाउन कर देगा चीज़ों को। यस, ये थोड़ा सा चीज़ों को डाउन कर देगा। चलिए डिडक्शन याद करके देखिए, कमेंट करके बताइए कितने डिडक्शन है सैलरी में, जरा कमेंट करके बताइए कितने डिडक्शन है, बताओ जरा कमेंट करके। याद करो सैलरी में से तीन डिडक्शन अलाउड है, 16(1, 16(2, 16(3), याद आ रहा है क्या आपको? 16(1, 16(2, 16(3, ये तीन ही अलाउड है। 16(1 standard deduction, yes, actual salary और 50,000 which ever is lower, याद आ रहा है आपको? 16(1 स्टैंडर्ड डिडक्शन, एक्चुअल और 50,000 which ever is lower, yes. दूसरा 16(2 एंटरटेनमेंट अलाउंस मिलेगा तो सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलेगा, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को ये अवेलेबल नहीं होता। गवर्नमेंट एम्प्लॉय को लोअर ऑफ थ्री थिंग, पहला एक्चुअल, दूसरा 20% ऑफ बेसिक सैलरी, तीसरा 5000 पर एनम, याद आ रहा है आपको, राइट। एंटरटेनमेंट अलाउंस जब भी मिले सबसे पहले सैलरी में ऐड करना है और फिर ग्रॉस टोटल इनकम से डिडक्शन लेना है। First add in salary and then take the deduction, याद करना, भूल ना जाना। क्लियर है मालिक? तीसरा आता है प्रोफेशनल टैक्स। प्रोफेशनल टैक्स जितना आपने पे किया उतना पूरा डिडक्शन आपको मिल जाएगा। जितना प्रोफेशनल टैक्स आपने पे किया पूरा डिडक्शन मिल जाएगा। मान लो एम्प्लॉयर ने प्रोफेशनल टैक्स पे किया है आपके बिहाफ पे, तो, तो पहले सैलरी में ऐड करना और उसके बाद में जितना पे हुआ है उसका डिडक्शन लेना। So if employer has paid then first add in salary and then take the deduction. याद आ रहा है? लीजिए सर आपका डिडक्शन भी खत्म हुआ, लीजिए सर आपका डिडक्शन भी खत्म हुआ, खत्म हो गया काम, बिल्कुल टेंशन लेने की बात नहीं है, डिडक्शन भी आपका खत्म हुआ। यस प्रभु। तो अब देख सैलरी में कितने पॉइंट थे? एक सैलरी के अंदर में पॉइंट था तेरा बेसिक प्लस अलाउंस वाला, दूसरा पॉइंट था तेरा रिटायरमेंट बेनिफिट वाला, तीसरा पॉइंट था तेरा परक्विजिट और चौथा पॉइंट है तेरा डिडक्शन। सैलरी के अंदर में ये चार पॉइंट होते हैं। तेरा परक्विजिट निपट गया है, तेरा डिडक्शन निपट गया है, खुशी है तेरे में।
खुशी है जीवन में तेरे में? ये दो पॉइंट तेरे निकल गए। अब मैं तेरा बेसिक और अलाउंसेस भी निपटा दूं तो सैलरी का एक बहुत बड़ा बोझ तेरे ऊपर से खत्म हो जाता, सिर्फ रिटायरमेंट बेनिफिट बचेगा, बाकी तो तेरे ऊपर से पूरा बोझ खत्म हो जाएगा। बोलो हाँ, मजा आ रहा है? नहीं आ रहा है। और अगर मजा आ रहा है तो मेरे को अब तक वीडियो पे लाइक क्यों नहीं दिख रहा है? यस, अगर मजा आ रहा है तो वीडियो पे अब तक लाइक क्यों नहीं है, और शेयर का बटन क्यों नहीं दबाया, बेल आइकॉन क्यों नहीं दबाया, ये सब क्यों नहीं हो रहा है लाइफ में अभी तक के? होना चाहिए ना ये, राइट। चलो जी आ जाओ, अब आकर के देखते हैं, अब आकर के देखते हैं बेटा बेसिक एंड अलाउंसेस वाला पार्ट। ये अगर आपने ख़त्म कर दिया तो ये आपको और थोड़ा सा रिलीफ प्रोवाइड कर देगा। बड़ा पार्ट होता है क्योंकि अलाउंसेस वगैरह याद करने होते हैं, बड़ा पार्ट होता है। ये एक बार आपने ख़त्म कर दिया और ईजी हो जाएगा आपको। यस, चलो जी आते हैं, सैलरी को बेसिक से शुरुआत करेंगे। बहुत सिंपल है, बेसिक और अलाउंसेस सब एक साथ तोड़ देने के। सैलरी का बेसिक क्या था? ले देके सेक्शन 15 है, सैलरी के बेसिक के नाम पे 15 दिया हुआ है। क्या होना चाहिए? अगर सैलरी इनकम में टैक्स करनी है, there must be employer employ relationship, काम खत्म। एम्प्लॉयर वर्ड डिफाइंड नहीं है, एम्प्लॉय वर्ड डिफाइंड नहीं है, तो सब कवर हो गए। Full time, part time, skilled, unskilled, एक एम्प्लॉयर या एक से ज़्यादा एम्प्लॉयर, सब कवर हो गए। यस, तो आपके बीच में क्या होना चाहिए? रिलेशनशिप होना चाहिए एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का, खत्म हो गया काम, राइट। सैलरी कैसे टैक्सेबल है? Salary is taxable on due और receipt basis whichever is earlier. हालांकि कुछ चीज़ें सिर्फ रिसीट बेसिस पर टैक्सेबल होंगी। यस, कुछ चीज़ें एक्सेप्शन में है, कुछ चीज़ें सिर्फ रिसीट बेसिस पर टैक्सेबल होंगी। कौन सी चीज़ें? Advance salary. Advance salary receive हुई तो ही टैक्सेबल, नहीं तो नहीं taxable. Bonus, profit in lieu of salary या फिर अरियर्स ऑफ सैलरी, ये चार चीज़ें ऐसी हैं जो रिसीव्ड बेसिस पे ही टैक्सेबल होंगी, अदरवाइज पूरा सैलरी ड्यू और receive basis whichever is earlier पे टैक्सेबल है। यस, सैलरी जब कंप्यूट किया जाता है ये तीन चीज़ों का मिश्रण होता है, basic plus taxable allowances plus perquisite. Yes, चलिए अब आते हैं कुछ fully component taxable of salary. ये चीज़ें फुल्ली टैक्सेबल होंगी सैलरी के अंदर में। यस, मैं आपको याद दिलाता हूँ, यस मैं आपको याद दिलाता हूँ, सोच के बताइएगा टैक्सेबल है या नहीं है। अगर आपने ईमानदारी से मेरे साथ क्लास में इसके ऊपर मेहनत करी है तो आपको सब याद आएगा। बेसिक, सिर्फ वीडियो में कमेंट करते जाइए, टी मतलब टैक्सेबल, ई मतलब एग्जाम्प्ट। बेसिक याद करके देखो, मैं गारंटी देता हूं तुमको याद आएगा। Basic, DA, bonus, commission, over time allowance, right, non practising allowance, warden allowance. जल्दी से कमेंट करना है तुम लोगों को, right. Basic, DA, bonus, commission, servant allowance, warden allowance, over time allowance, night duty allowance, night duty allowance, entertainment allowance, project allowance, telephone allowance, ये सारे टैक्सेबल एज परक्विजिट है, ये सारे टैक्सेबल एज परक्विजिट है। So basic, bonus, fees, advance salary, commission, leave encashment, uncommuted pension मतलब मंथली पेंशन, ये सारी चीज़ें टोटली टैक्सेबल है। इसके अलावा एक चार्ट देखिएगा मेरे साथ, एक चार्ट देखिएगा फुल्ली कंपोनेंट ऑफ सैलरी। आप रेगुलर लेक्चर में थे, बेसिक लेक्चर में थे, आपके पास ये चार्ट ज़रूर होगा। क्या क्या टैक्सेबल है इसमें से एग्जाम में क्या पूछा जाता है। Basic, advance salary, arrears of salary taxable, bonus, commission, then DA, city compensatory allowance, city compensatory allowance, yes taxable, entertainment allowance taxable, fixed medical allowance taxable, family allowance taxable, leave encashment received during the service, leave encashment received during the service क्या हो जाएगा बेटा टैक्सेबल। अनकम्यूटेड पेंशन जो आपको मंथली पेंशन मिलता है ये भी टैक्सेबल हो जाएगा। Non practising allowance, over time allowance, yes क्या हो जाएगा taxable. Servant allowance, warden allowance, interim allowance, project allowance, telephone allowance taxable, transport allowance taxable, any other cash allowance क्या हो जाएगा बेटा टैक्सेबल हो जाएगा। याद रखिएगा, याद रखिएगा, telephone at residence is not taxable. Yes, telephone at residence is not taxable. Yes, चलिए जी। सो ये कंपोनेंट आपको कभी भी सैलरी में दिख रहे हैं, लेना, ऐड कर देना, ठोकना, खत्म। Fully exempted allowance up to an amount spent, नीचे वाले अलाउंस जो है ये एग्जम्प्ट है उतना जितना आपने अमाउंट स्पेंड किया होगा। अगर आपको अमाउंट स्पेंड प्रॉब्लम में नहीं दिया है तो हम अज्यूम करते हैं पूरा अमाउंट स्पेंड हो गया और पूरा का पूरा एग्जम्प्ट कर देते हैं, और पूरा का पूरा क्या कर देते, एग्जम्प्ट कर देते। ट्रैवलिंग अलाउंस, किसी दूसरे सिटी में ट्रैवल करने के लिए जो अलाउंस मिलता है ट्रैवलिंग अलाउंस होता है, जनरली ऑफिशियल पर्पस के लिए होता है, इसीलिए एग्जम्प्ट। यस, अब यही प्रॉब्लम में ट्रैवलिंग अलाउंस लिखा है टेन थाउजेंड रुपीज़, उसमें से वो लिखा है एक्चुअली यूटिलाइज्ड एट थाउजेंड, तो टू थाउजेंड टैक्स करना होगा। और अगर प्रॉब्लम में कुछ नहीं लिखा है एक्चुअल यूज के बारे में तो काम खत्म, पूरा टेन थाउजेंड एग्जम्प्ट कर देना। डेली अलाउंस, जब आप ट्रैवलिंग पे होते हो तो डे टू डे खर्चे के लिए आपको एक अलाउंस दिया जाता है, daily allowance totally exempt. Convenience allowance, right, within the city official purpose घूमने के लिए एक अलाउंस दिया जाता है, कन्वीनियंस अलाउंस टोटली एग्जम्प्ट।
Helper allowance, academic allowance, अगर आपको अकेडमिक पर्पस के लिए अलाउंस दिया गया है तो we called it as an academic allowance. Uniform allowance, uniform बनाने और मेंटेन करने के लिए एक अलाउंस दिया जाता है, generally official purpose, totally nil. Amount receive from UNO, United Nations Organisations की तरफ से अगर कोई अमाउंट मिला होगा totally exempt. Amount receive by high court supreme court जज, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जज की तरफ से कोई अलाउंस मिला होगा, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जज को कोई अलाउंस मिला होगा, टोटली एग्जाम्प्ट। याद करिएगा, अगर असेसी 115 बी ए सी ऑप्ट कर लेता है तो travelling allowance, conveyance allowance, daily allowance and transport allowance का जो बेनिफिट है एग्जम्पशन का वो नहीं मिलता, वो नहीं मिलता। यस, अब आते हैं हम लोग partly taxable allowance. Partly taxable allowance का एक पूरा लिस्ट दिया जाता है जिसमें से सबसे ज़्यादा एग्जाम में दो ही पूछता है, children education allowance, hostel allowance. यही आपको जितने प्रॉब्लम सॉल्व कराए मैंने मॉड्यूल में, जितने प्रॉब्लम देख लो, लॉजिकली ये पार्टली टैक्सेबल अलाउंस में दो ही है जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। पहला चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, बच्चों याद करके बताओ, children education allowance 100 rupees per child per month subject to 2 child, hostel allowance 300 per child per month subject to 2 child. ये दो है जो एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। Yes, so 100 rupees per child per month subject to 2 child, 300 per child per month subject to 2 child, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। Allowance for transport employee, transport employee इसे हम रनिंग अलाउंस भी कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं बेटा? रनिंग अलाउंस भी कहते हैं। 70% ऑफ सच अलाउंस और 10,000 per month whichever is lower. 70% of such allowance और 10,000 per month whichever is lower. Yes, इसके बाद में tribal area allowance 200 per month, underground allowance 800 rupees per month. Yes, इसके बाद में ट्रांसपोर्ट अलाउंस जनरली टैक्सेबल है, लेकिन हैंडीकैप एम्प्लॉय को three thousand two hundred per month का एग्जाम्पशन है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस जनरली टैक्सेबल है पर हैंडीकैप एम्प्लॉय को 3200 पर मंथ का क्या मिलता है? एग्जाम्पशन मिलता है। यस, और यहाँ पे एक ट्रायल के लिए हम लोगों ने डाला था हाई एल्टीट्यूड अलाउंस वगैरह, ऐसे कई अलाउंसेस के लिस्ट है जो आपको पूछे भी नहीं जाते ना आते एग्जाम के अंदर में। अगर यस असेसी 115 BAC ऑप्ट कर देता है, only transport allowance for handicap is allowed. Yes, अगर असेसी 115 BAC ऑप्ट कर देता है तो ऐसे केसेस में इन सारे अलाउंसेस में से सिर्फ हैंडीकैप एम्प्लॉय का जो 3200 का अलाउंस है वही होने वाला है, वही मिलने वाला है, बाकी कुछ मिलने वाला नहीं है। यस, एक लास्ट अलाउंस हमारा बचता है, फिर हमारा अलाउंस पार्ट पूरा खत्म हो जाएगा। लास्ट अलाउंस हमारा बचता है house rent allowance. Last allowance हमारा बचता है हाउस रेंट अलाउंस। याद करके देखो, HRA section 1013A, lower of three thing will be allowed as deduction. पहला एक्चुअल, दूसरा 50 और 40% ऑफ सैलरी, तीसरा rent paid minus 10% of salary. याद आ रहा है?
हाँ या ना, राइट। सो तीन चीज़ें अलाउड थी, पहला एक्चुअल, दूसरा rent paid minus ten percent of salary, तीसरा फिफ्टी और forty percent of salary. Sir fifty percent कब कब लेना, याद करके देखो, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, पूरा इंडिया का मैप में हमने हाथ घुमाना सीखा था। मुंबई ऊपर दिल्ली, इधर कोलकाता, नीचे चेन्नई, ये चार सिटी में अकोमोडेशन, अकोमोडेशन, अकोमोडेशन इन चार सिटी के अंदर में होगा तो fifty percent, rest of India forty percent. Problem में अकोमोडेशन का प्लेस नहीं बताया है, फोर्टी परसेंट अज्यूम करना है। सर सैलरी मतलब basic plus DA for retirement plus commission based on turnover, basic plus DA for retirement plus commission based on turnover, yes. अच्छा जी, एचआरए का एग्जाम्पशन कब मिलेगा? जब कोई अकोमोडेशन ओन ना हो और दूसरा उसने एक्चुअली कोई रेंट पे किया हो। यस, एक्चुअली कोई रेंट पे किया हो तो ही एचआरए का आपको क्या मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा। याद रखें, अगर कोई भी फैक्टर चेंज होता है, any factor change, place, person, salary, premises, कोई भी फैक्टर चेंज होता है, the calculation for HRA for that particular part has to be done separately. Yes, for example छः महीने चंडीगढ़ में थे, बचे हुए छः महीने दिल्ली में थे, तो छः महीने का कैलकुलेशन अलग होगा, छः महीने का कैलकुलेशन अलग होगा। यस, इसके ऊपर हमने क्लास के अंदर में मोहित नाम का एक प्रॉब्लम लिया था, सेम मॉड्यूल में भी एक प्रॉब्लम है मोहित। एचआरए पे तो बस ये एक क्वेश्चन करके चल जाओ, सारे पैरामीटर समझ में आ जाते हैं। सो मोहित नाम का प्रॉब्लम यहाँ पे ज़रूर देख लेना, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। वैसे मैं आपको याद दिला दूं, अगर असेसी ने 115 बी ए सी ऑप्ट कर रखा है तो एचआरए एग्जम्पशन अवेलेबल नहीं होता, एचआरए एग्जम्पशन अवेलेबल नहीं होता और इस केस में एचआरए टोटली टैक्सेबल हो जाता है। उस केस में एचआरए क्या हो जाता है बेटा, टोटली टैक्सेबल हो जाता है। तो बधाई हो सर, आपका बेसिक प्लस अलाउंसेस वाला पार्ट क्लियर हो चुका है, आपका परक्विजिट वाला पार्ट क्लियर हो चुका है और आपका डिडक्शन वाला पार्ट भी क्लियर हो चुका है। अब सिर्फ एक चीज़ बचती है जो बचता है रिटायरमेंट बेनिफिट, और ये हम अभी नहीं अगले वीडियो के अंदर में देखेंगे। तो अगले वीडियो का इंतजार कीजिएगा, अगले वीडियो के अंदर में हम लोग रिटायरमेंट बेनिफिट भी देखेंगे, रिटायरमेंट बेनिफिट देख करके खत्म करेंगे। उसके अंदर में हम लोग ग्रेचुटी से लेकर के प्रोविडेंट फंड तक के सारे एडजस्टमेंट उसके अंदर में कवर करेंगे, including the interest on provident fund वाला एडजस्टमेंट भी हम उसके अंदर में कवर करेंगे। मिलूंगा आपको अगले वीडियो के अंदर में, और हाँ, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, दूसरे दोस्तों को दीजिएगा ताकि वो भी फटाफट रिवाइज करें। इस रिवीजन का बेहतरीन इस्तेमाल आप तब कर पाएंगे जब आपने रिवीजन तो मेरे साथ कर लिया, अब आपकी मेहनत कहाँ होनी चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग के ऊपर। अब आप प्रॉब्लम्स उठाइए, प्रॉब्लम्स उठा करके फटाफट फटाफट सॉल्व करते जाइए, तो ही आपको एक्चुअल बेनिफिट मिलेगा इस रिविजन सीरीज का। याद रखें, डीटी एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे आप सिर्फ रिवीजन लेक्चर करके चल जाओगे, आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला, क्योंकि लॉ तो आपको नॉलेज में होगा, सॉल्व कैसे करना है ये नहीं होगा। तो डीटी के रिवीजन का सबसे बड़ा बेनिफिट तब होगा जब रिवीजन आप यहां से दनादन दनादन कर दो, अपनी बुक को देख लो, हाँ चलो रिवाइज हो गया। अब पूरा ध्यान, क्योंकि टीचर आपके पीछे मेहनत क्यों कर रहा है रिविजन के, कि आपका रिविजन टाइम खत्म हो जाए और आपका प्रैक्टिस टाइम बढ़ जाए। पर बच्चे क्या करते हैं, चल मेरा तो रिविजन हो गया, प्रैक्टिस करने की क्या जरूरत है, मेरे को तो लॉ पूरा याद है, मेरे को तो लॉ पूरा समझ रहा है। बेटा ये गलती करना मत, क्योंकि आप ये अटेम्प्ट लगाने की हरकत कर दोगे।
अब आपने रिवीजन ना करके टीचर से जो रिवीजन करवा लिया, यहाँ पे अब आपका रिवीजन टाइम कम हो गया, तो प्रैक्टिस टाइम बढ़ा दीजिए, प्रैक्टिस के ऊपर फोकस कीजिए। तो आज घर पे जाइएगा, आज घर पे जाइएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा इन सारी चीज़ों की, तो आपको मजा आएगा। यस, और अगर आप रिवीजन वीडियो साथ साथ में देख रहे हैं, क्वेश्चनर डिस्कशन भी यूट्यूब के ऊपर अपडेटेड है, फटाफट फटाफट क्वेश्चनर ठोको इसके साथ, तो मजा आ जाएगा। यस, मिलूंगा आपसे अगले वीडियो के अंदर में। Bye bye and take care. Yes मालिक, बढ़ते हैं आगे। अगर आपको याद हो तो सैलरी का अब तक के क्या कर लिया है, सैलरी का हम लोगों ने बेसिक अलाउंसेस पार्ट पूरा खत्म कर दिया, डिडक्शन हम लोगों ने खत्म कर दिया, परक्विजिट्स हम लोगों ने खत्म कर दिया। अब सैलरी में एक ही चीज बाकी है, चार चीजों में से सैलरी में अब एक ही चीज बाकी थी और वो थी रिटायरमेंट बेनिफिट्स। तो आज आते हैं हम किसके ऊपर, रिटायरमेंट बेनिफिट्स, और यहाँ पे हमारा फिर सैलरी का रिवीजन जो रहेगा ये खत्म हो जाएगा। सो रिटायरमेंट बेनिफिट्स बहुत सारे हैं। सबसे पहले याद करके देखते हैं रिटायरमेंट बेनिफिट्स कौन कौन से हैं। सबसे पहले क्या आता है बेटा, ग्रेचुटी। ग्रेचुटी के बाद क्या आता है, पेंशन। पेंशन के बाद क्या आता है, वीआरएस। वीआरएस के बाद क्या आता है, you know leave encashment. Leave encashment के बाद क्या आता है, प्रोविडेंट फंड। याद आ रहा है तुम्हारे को? लीव एनकैशमेंट के बाद क्या आता है, प्रोविडेंट फंड। इसके बाद में क्या आता है आपका, अगर आपको याद हो तो इसके बाद में आपका आता है you know ये लीव सैलरी। तो एक एक चीज को हम लोग ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले आता है ग्रेचुटी। ग्रेचुटी सबसे ज्यादा फेमस है, ग्रेचुटी के ऊपर सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलो जल्दी से याद करके देखो, चार्ट में तीन पार्ट थे, gratuity received during the service, on retirement, after the death. याद आ रहा है क्या? During the service, on retirement, after the death. During the service अगर आपको कोई ग्रेचुटी मिल रही है totally taxable. After the death आपके लीगल हेयर को अगर ग्रेचुटी मिल रही है टोटली एग्जाम्प्ट। ऑन रिटायरमेंट, याद करो ऑन रिटायरमेंट अगर आपको ग्रेचुटी मिल रही है, दो बातें होंगी, covered under the gratuity act, not covered under the gratuity act. नहीं, government employee, non government employee. Government employee होगा तो fully exempt, non government employee covered under the gratuity act, not covered under the gratuity act. अगर ग्रेचुटी एक्ट के अंदर में कवर्ड है, लोअर ऑफ थ्री थिंग याद करके देख, actual 15 oblique 15 by 26 into last drawn salary into number of years of completed service और part thereof in excess of 6 months. याद आ रहा है क्या तेरे को? राइट। अच्छा जी, याद करके देख, लोअर ऑफ थ्री थिंग, पहला एक्चुअल, दूसरा 15 by 26 into last drawn salary into number of year of completed service और part thereof in excess of 6 month. तीसरा मैक्सिमम लिमिट कितनी थी बेटा, 20 लाख रुपीस, एक एम्प्लॉयर से मिले या मल्टीपल एम्प्लॉयर से मिले। यस, अगर ग्रेचुटी के एक्ट के अंदर में कवर्ड नहीं है, लोअर ऑफ थ्री थिंग, पहला एक्चुअल, दूसरा मैक्सिमम लिमिट 20 लाख, तीसरा half into average salary of 10 months preceding the month of retirement into number of year of completed service. यहां पार्ट देर ऑफ लिखा हुआ नहीं है, यस, तो चलिए एक एक करके करते हैं। तो तीन पार्ट बनाते हैं हम लोग। सबसे पहले received during the service. Yes, अगर रिसीव्ड ड्यूरिंग द सर्विस भी है, जरा चार्ट को देखिएगा, रिसीव्ड अगर ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट भी है तो ये क्या है बेटा, टोटली टैक्सेबल। और हाँ, 89 का रिलीफ वो क्लेम कर सकते हैं। आफ्टर द डेथ मिला होगा लीगल हेयर्स का तो it is not taxable. At the time of retirement होगा, दो बातें होंगी, government employee, non government employee. Government employee fully exempt, non government employee covered under the gratuity act, not covered under the gratuity act. अगर ये ग्रेचुटी एक्ट के अंदर में कवर्ड है, यस, अगर ये ग्रेचुटी एक्ट के अंदर में कवर्ड है, लोअर ऑफ थ्री थिंग लेते थे हम लोग, पहला एक्चुअल, दूसरा 15/26 into last drawn salary. Sir अगर ग्रेचुटी एक्ट के अंदर में कवर्ड है तो सैलरी का मीनिंग क्या पकड़ते थे हम लोग, इधर आओ। अगर ग्रेचुटी एक्ट के अंदर में कवर्ड है तो सैलरी का मीनिंग पकड़ा जाता था basic plus DA, retirement purpose के लिए हो या ना हो, right. So 15 by 26 into last drawn salary into number of year of completed service और part thereof in excess of 6 months, part thereof in excess of 6 months, यानी मान लीजिए 6 महीना दो, अ, 6 मंथ 3 डेज हुआ, 6 मंथ 3 डेज हुआ, बताइए आप कितना काउंट करते थे? 6 मंथ 3 डेज हुआ, बताइए कितना काउंट करते थे? इन एक्सेस ऑफ 6 मंथ्स आपको पूरा साल भर लेना पड़ता था। यस, अच्छा जी, याद करके देखें, वहां पे बेसिक प्लस डीए ही था। अगर आप ग्रेचुटी एक्ट के अंदर में कवर थे, वहां कमीशन ऐड नहीं होता था, वहां कमीशन ऐड नहीं होता था, सिर्फ बेसिक प्लस डीए ही ऐड होता था, राइट। और मैक्सिमम लिमिट है 20 लाख रुपीस। ये मैक्सिमम लिमिट एक एम्प्लॉयर से है या मल्टीपल एम्प्लॉयर से? बेटा मल्टीपल एम्प्लॉयर से मिलाकर के भी ग्रेचुटी का ओवरऑल मैक्सिमम लिमिट 20 लाख ही होगा। यानी मान लीजिए पहले, पहले एम्प्लॉयर से आपको मिले 5 लाख रुपीज एज ग्रेचुटी, तो दूसरे के लिए मैक्सिमम लिमिट कितनी हो जाएगी? 15 लाख। दूसरे के लिए मैक्सिमम लिमिट कितनी हो जाएगी? 15 lakh. So while claiming the statutory deduction of 20 lakh, the amount claim earlier as deduction shall be reduced from 20 lakh, अगर एक से ज्यादा एम्प्लॉयर से मिला होगा तो। Yes, so actual 15 by 26 into last drawn salary into number of year of completed service. Maximum limit कितना बेटा? 20 लाख। अगर आप ग्रेचुटी एक्ट के अंदर में कवर्ड नहीं है तो lower of three thing, lower of three thing, पहला एक्चुअल, दूसरा मैक्सिमम लिमिट यहां पे भी कितना है? 20 लाख ही है, तीसरा half into average salary, half into average salary of 10 months preceding the month of retirement. जिस मंथ आप रिटायर हुए हो उसके पहले से 10 मंथ का एवरेज सैलरी लेना है। यहां सैलरी का मीनिंग क्या था? यहां सैलरी का मीनिंग है बेटा basic plus DA for retirement plus commission based on turnover. तो याद रखें, अगर आप कवर्ड है basic plus DA, not covered है basic plus DA plus commission, ये तीन आपको लेना है। ये जो सैलरी लेना है एवरेज सैलरी, ये कितने मंथ्स की लेना है? 10 months preceding the month of retirement. जिस मंथ में रिटायरमेंट हुआ है उसको छोड़ दो, इसके पहले के 10 मंथ का एवरेज सैलरी लेना है, into number of year of completed service. चलिए कुछ याद दिलाता हूं। अगर अगर आप ग्रेचुटी एक्ट के अंदर में कवर्ड है और एम्प्लॉय सीजनल एम्प्लॉय है तो सीजनल एम्प्लॉय के केस में सेवन बाय ट्वेंटी सिक्स लिया जाता है इंस्टेड ऑफ फिफ्टीन बाय ट्वेंटी सिक्स। लेकिन अगर आप नॉन कवर्ड है तो सीजनल एम्प्लॉय के केस में भी आपका जो कैलकुलेशन है ये हाफ ही होगा, हाफ ही होगा। मान लीजिए अगर प्रॉब्लम में ये नहीं दिया है कि ग्रेचुटी एक्ट में कवर्ड है या नॉट कवर्ड है, क्या अज्यूम करेंगे? Not covered. अगर प्रॉब्लम के अंदर में ये नहीं दिया है कि कवर्ड है या अनकवर्ड है, आप हमेशा क्या अज्यूम करेंगे बेटा? नॉट कवर्ड अज्यूम करेंगे। गेटिंग इट और नॉट मालिक? यस। इसमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किससे पूछता है एग्जामिनर? आपको सबसे ज़्यादा क्वेश्चन नॉट कवर्ड के ऊपर पूछता है। एग्जामिनर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको नॉट कवर्ड के ऊपर पूछता है। यस मालिक। चलिए, ये था ग्रेचुटी, ये था बेटा ग्रेचुटी। ग्रेचुटी के बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे आते हैं हम लोग, पेंशन। पेंशन की टेंशन। सेक्शन को याद रखने का तरीका था, अब मैं आराम करूंगा, ए से आराम करूंगा, पेंशन की जिंदगी जीऊंगा। यस, अगेन पेंशन में भी तीन पार्ट थे, during the service, on retirement, after the death. During the service अगर आपको कोई पेंशन मिलती है, ये पेंशन टोटली टैक्सेबल होती है। तो ड्यूरिंग द सर्विस अगर आपको कोई पेंशन मिलती है तो ये पेंशन क्या होती है बेटा? टोटली टैक्सेबल होती है, राइट। आफ्टर द डेथ अगर आपको पेंशन मिलती है, आफ्टर द डेथ आपको पेंशन मिलती है तो इसे हम फैमिली पेंशन कहते हैं और फैमिली पेंशन आईएफओएस में टैक्सेबल होती है। सो आफ्टर द डेथ आपके घर वालों को अगर कोई पेंशन मिलती है तो हम इसे फैमिली पेंशन कहते हैं और फैमिली पेंशन आईएफओएस के अंदर में टैक्सेबल होती है। फैमिली पेंशन आईएफओएस के अंदर में टैक्सेबल होती है। At the time of retirement मिले तो आपको दो चीजें देखनी पड़ेगी, कम्यूटेड या अनकम्यूटेड। कम्यूटेड पेंशन मिल रही है या अनकम्यूटेड पेंशन मिल रही है। कम्यूटेड का मतलब होता है लमसम, अनकम्यूटेड का मतलब होता है मंथली। यस, अगर मंथली पेंशन मिल रहा है, अनकम्यूटेड पेंशन मिल रहा है, uncommuted pension is taxable to all. So चाहे ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो चाहे ये नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, uncommuted pension that is monthly pension is taxable to all, it is taxable to all. यही अगर कम्यूटेड पेंशन रहे, यही अगर क्या रहे बेटा, कम्यूटेड पेंशन रहे, मतलब लम सम पेंशन, दो बातों पे डिपेंड करता है, government employee, non government employee. Government employee रहेगा फुल्ली एग्जाम्प्ट, तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय रहेगा कम्यूटेड पेंशन मिला fully exempt. Non government employee होगा तो हमें चेक करना होगा is he also in receipt of gratuity, not in receipt of gratuity. हमें चेक करना होगा is he also in receipt of gratuity, not in receipt of gratuity. अगर ग्रेचुटी भी मिल रही है तो कितना एग्जाम्प्ट है, ग्रेचुटी भी मिल रही है तो one third of full value of pension exempt है। अदरवाइज ग्रेचुटी नहीं मिल रही है तो half of full value of pension exempt है। Half of full value of pension क्या है बेटा, एग्जाम्प्ट है। So during the service taxable, after the death of employee घर वालों को पेंशन मिले taxable in IFOS, on retirement commuted, uncommuted. Yes, uncommuted is taxable to all, commuted government, non government. Government है फुल्ली एग्जाम, नॉन गवर्नमेंट है in receipt of gratuity, not in receipt of gratuity. In receipt of gratuity है one third of full value of pension exempt, otherwise one half of full value of pension exempt. Sir full value of pension कैसे निकाला जाता है, याद करके देख बेटा, फुल वैल्यू ऑफ पेंशन कैसे निकालते थे हम लोग, amount received divided by percentage of commutation. Problem में परसेंटेज ऑफ कम्यूटेशन ऑलरेडी दिया होता है, प्रॉब्लम में परसेंटेज ऑफ कम्यूटेशन ऑलरेडी दिया हुआ होता है तो आपको वही लेना होगा। यस, परसेंटेज ऑफ कम्यूटेशन आपको ऑलरेडी दिया हुआ होता है, आपको वही लेना होगा। यस और नो मालिक? चलेगा। हमने रेगुलर लेक्चर और फास्ट ट्रैक के अंदर में दोनों भी इसके ऊपर क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ है, प्लीज जाके देखिएगा। इनफैक्ट हर एक के नीचे एक एक क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ है, तो आराम से देख लीजिएगा। तीसरी चीज आती है बेटा रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन। रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन हमने इसको याद करने का तरीका निकाला था, अगर आपको याद हो तो टेन टेन बी, जब एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को बाहर निकाला, बी फॉर बाहर निकाला, रिट्रेंच कर दिया। अगर ये रिट्रेंचमेंट हो रहा है as per the scheme of central government, retrenchment हो रहा है as per the scheme of central government, क्या पकड़ा जाता है बेटा? निल। रिट्रेंचमेंट हो रहा है as per the scheme of central government, क्या पकड़ा जाता है बेटा? निल। अगर other than central government retrenchment scheme आ रहा है तो लोअर ऑफ थ्री थिंग। पहला याद करके देखो, लोअर ऑफ थ्री थिंग, पहला मैं बोलूंगा एक्चुअल, दूसरा रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन याद करो, मैक्सिमम लिमिट कितना था बेटा? फाइव लाख। मैक्सिमम लिमिट कितना था बेटा? फाइव लाख। तीसरा, तीसरा amount determined as per, amount determined as per industrial dispute act. Yes, so amount, amount calculated as per industrial dispute act, maximum limit five lakh. Amount calculated as per industrial dispute act कैसे निकालते हैं? बहुत आराम से दिया हुआ है, fifteen by twenty six into average salary of last three months into number of year of completed service और part thereof in excess of six months, और part thereof in excess of six months. Yes मालिक, चलो जी बहुत बढ़िया, राइट, ओके। चलिए, सो सर यहाँ पे एवरेज सैलरी बोला है of last three months. Salary का मतलब क्या लेंगे सर? सर सैलरी का मतलब लेना है basic plus DA for retirement. Salary का मतलब क्या लेना है बेटा? Basic plus DA for retirement. So fifteen by twenty six into average salary of three months into number of year of completed service और part thereof in excess of six months. Yes, वही है, यू नो छः महीना uh, या लेट्स से सात महीना हुआ होगा, बीस साल सात महीने, कितने साल पकड़ेंगे? ट्वेंटी वन ईयर्स पकड़ना पड़ेगा, ट्वेंटी वन ईयर्स पकड़ना पड़ेगा। सो, पहला था बेटा ग्रेचुटी, दूसरा था बेटा पेंशन, तीसरा था बेटा रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन, चौथा था बेटा V R S. V R S, V R S की अगर कंडीशन फुलफिल होती है तो आपको लोअर ऑफ फॉलोइंग एग्जाम्प्ट मिलेगा। वी आर एस के लिए लोअर क्या क्या है जरा याद करके देखो, वी आर एस के लिए लोअर क्या क्या है। एग्जम्पशन इज लोअर ऑफ, पहला एक्चुअल, दूसरा यहां की भी मैक्सिमम लिमिट कितनी है फाइव लाख, यहां की भी मैक्सिमम लिमिट कितनी है फाइव लाख, तीसरा amount higher of, amount higher of last drawn salary into three into number of year of completed service या last drawn salary into balance number of months left for service. Yes, so last drawn salary into three into number of year of completed service या last drawn salary into balance number of months left for service. Sir balance number of months left for service कैसे निकालते थे, याद करके देखो हम क्या करते थे, Balance number of months left for service कैसे निकालते थे? हम क्या करते थे, सबसे पहले समझते थे एज ऑफ रिटायरमेंट कितना है। हम सबसे पहले समझते थे एज ऑफ रिटायरमेंट किस कितना है। इसमें के असेसी की एज को क्या कर देते थे, माइनस कर देते थे। जो भी आता था ये आता था ईयर्स के अंदर में, इसको मंथ से मल्टीप्लाई कर देते थे। नंबर ऑफ मंथ से क्या कर देते थे, मल्टीप्लाई कर देते थे। यस और नो? सो पहला एक्चुअल, दूसरा फाइव लाख, तीसरा amount higher of last drawn salary into three into number of year of completed service, या last drawn salary into balance number of months left for service. Yes और no, right? So age of retirement जो भी थी माइनस जो आपका एज है, ये आता था ईयर्स के अंदर में। ईयर्स को हम मल्टीप्लाई कर देते थे किसके साथ बोलो बेटा, नंबर ऑफ मंथ्स के साथ, ये निकल जाता था balance number of months left for service. Yes, इन दोनों में का हायर और इन तीनों में का जो भी लोअर होता था ये हम क्या करते थे, एग्जम्पशन क्लेम करते थे। याद आ रहा है सर? यहाँ पे सैलरी का मतलब क्या था? यहाँ सैलरी का मतलब था बेटा basic plus DA for retirement plus commission based on turnover. याद रखना वीआरएस का जो एग्जम्पशन है ये लाइफ में सिर्फ एक बार क्लेम किया जा सकता है। वीआरएस का जो एग्जम्पशन है ये लाइफ में सिर्फ एक बार क्लेम किया जा सकता था, एक बार से ज्यादा क्लेम किया जा सकता था नहीं। यस, एटी नाइन वन का रिलीफ यहाँ पे भी मिलेगा। इसके बाद आए थे हम बेटा लीव सैलरी के ऊपर। जरा चार्ट को याद करके देखो लीव सैलरी के, जरा चार्ट को याद करके देखो लीव सैलरी के। अगेन यहाँ पे भी तीन बातें थी, during the service, on retirement, after the death. During the service, on retirement, after the death. Yes, during the service मिला टैक्सेबल। आपको नहीं लगता एक शॉर्टकट आप क्या कर सकते हो, कोई भी तरह का रिटायरमेंट बेनिफिट अगर ड्यूरिंग द सैलरी आपको, ड्यूरिंग द एम्प्लॉयमेंट आपको मिला है तो ये टैक्सेबल है। ये सीधा सीधा शॉर्टकट है, चार्ट का ये वाला पार्ट पढ़ने का जरूरत ही नहीं है। यस, आफ्टर द डेथ मिला नॉट टैक्सेबल। लीव सैलरी अगर आपके घर वालों को मिल रही है तो ये नॉट टैक्सेबल है। At the time of retirement government employee को मिली फुल्ली एग्जाम्प्ट, गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिली फुल्ली एग्जाम्प्ट। यानी इसका एक और शॉर्टकट बनाते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय अगर है तो उसको सिर्फ अनकम्यूटेड पेंशन टैक्सेबल है रिटायरमेंट बेनिफिट का, बाकी सब एग्जाम्प्ट। सोच के देखो, अगर दिल हाँ कहे तो जरा हाँ भी कहना और वीडियो को लाइक भी मारना जरा जोर से। गवर्नमेंट एम्प्लॉय अगर है तो अनकम्यूटेड पेंशन छोड़ करके बाकी किसी भी तरीके के रिटायरमेंट बेनिफिट में सब नील है उसको। तो अगर आपको सही लगे तो टन से लाइक भी ठोक दो और हाँ भी बोल दो जल्दी से, राइट। अच्छा जी सर, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो लोअर ऑफ फोर थिंग पकड़ा जाता है। नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो लोअर ऑफ फोर थिंग पकड़ा जाता है। कौन सी फोर थिंग? पहला एक्चुअल, दूसरा एवरेज सैलरी फॉर टेन मंथ्स, तीसरा थ्री लाख रुपीस और चौथा leave credit for thirty days. Leave credit for thirty days. पहला एक्चुअल, दूसरा एवरेज सैलरी फॉर टेन मंथ्स, तीसरा मैक्सिमम लिमिट थ्री लाख, चौथा था बेटा लीव क्रेडिट फॉर थर्टी डेज। ये लीव क्रेडिट निकालना ही सबसे बड़ा गेम था बेटा। याद करके देखो लीव क्रेडिट हम लोग कैसे निकालते थे। आपके पास अगर बुक होगा, फास्ट ट्रैक बुक होगा, कुछ भी होगा, जरा ध्यान से सुनना। लीव क्रेडिट किस तरीके से निकाला जाता था? Leave credit is equals to balance leave into average salary divided by 30। Balance leave into average salary divided by 30। याद आ रहा है क्या तुमको? जरा याद करके देखना वाला। Balance leave into average salary divided by 30, इस तरीके से हम लोग क्या करते थे, निकालते थे। बैलेंस लीव निकालने का तरीका जो था ये बिल्कुल जबरदस्त था, अगर आपको याद हो तो। बैलेंस लीव जो था ये हमें देखना पड़ता था। बैलेंस लीव जो था ये हमें क्या करना पड़ता था बेटा, देखना पड़ता था ये 30 से ज़्यादा है, 30 है या 30 से कम है। तो आपकी जो लीव है ये मोर देन 30 है, लीव इज इक्वल टू 30 है, लीव लेस देन 30 है। अगर लीव मोर देन 30 भी है तो आपको 30 एवरी ईयर लेना पड़ता था। यस, इक्वल टू 30 या लेस देन इक्वल टू 30 है तो भी आपको 30 पर ईयर लेना पड़ता था। लेस देन 30 है तो आपको एक्चुअल लेना पड़ता था into number of year of completed service. ये बनता था आपका टोटल लीव, ये बनता था आपका टोटल लीव। टोटल लीव कैसे निकालते थे? सबसे पहले देखते थे कि भैया कितना लीव साल भर में अलाउड है। क्या आपको लीव 30 से ज्यादा अलाउड है तो भी calculation 30 into number of year of completed service लेते थे। 30 ही अलाउड है तो 30 into number of years of service, 30 से कम है तो actual into number of years of completed service. तो ये था आपका balance leave into number of years of completed service, ये आपका टोटल लीव आता था। टोटल लीव में से लीव अवेल्ड हम लोग माइनस करते थे, याद आ रहा है? टोटल लीव में से लीव अवेल्ड हम लोग माइनस करते थे, ये बनता था बेटा आपका बैलेंस लीव। और बैलेंस लीव, बैलेंस लीव को आप मल्टीप्लाई करते थे एवरेज सैलरी से, डिवाइड करते से 30 थे, तब जाके आपको लीव क्रेडिट मिलता था फॉर 30 डेज। क्या तुम्हें याद है? तब जाके आपको लीव क्रेडिट मिलता था 30 डेज के लिए। सो बैलेंस लीव 30 से ज्यादा है, कैलकुलेशन 30 पे होगा, 30 है 30 पे होगा, 30 से कम है एक्चुअल नंबर ऑफ डेज पे होगा, right. Into number of years of completed service आपका टोटल लीव निकलेगा। टोटल लीव में से लीव आपने ऑलरेडी कितनी ले ली माइनस कर दो, ये बच जाएगा balance leave. Balance leave into average salary divided by 30। Yes, is that done? So leave credit, sir salary कैसे पकड़ोगे? एवरेज सैलरी में सैलरी का मीनिंग क्या है बेटा? सैलरी का मीनिंग है basic plus DA for retirement plus का। यस, तो सैलरी का मतलब क्या होगा? Salary means basic plus DA for retirement plus commission based on turnover. Relief will mean relief under section 89(1), यहाँ पे भी क्या होगा बेटा? अवेलेबल होगा। यस सर, लीव अर्न कैसे कैलकुलेट करेंगे? Leave credit into average salary divided by 30। Yes और नो मालिक? चलो जी, Yes, okay, so सो ये था आपका लीव सैलरी। क्या क्या हो चुका है जरा देख लेते हैं। ग्रेचुटी हो चुका है, पेंशन हो चुका है, वीआरएस हो चुका है, रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन हो चुका है, लीव क्रेडिट हो चुका है। यस, लीव क्रेडिट हो चुका है। अब हमारा कौन सा रिटायरमेंट बेनिफिट बचता है? अब एक रिटायरमेंट बेनिफिट बचता है सीधा सीधा, वो है प्रोविडेंट फंड। अगर आपको याद हो तो प्रोविडेंट फंड ही है जो हमारा बचता है। <coughs> प्रोविडेंट फंड को बड़े ध्यान से देखना। रिसेंटली दो अमेंड दो बार से इसके अंदर में काफ़ी अमेंडमेंट आ रहा है। अमेंडमेंट का तो क्लियर है, राइट, अमेंडमेंट भी बहुत क्लियर है, इससे रिलेटेड कैलकुलेशंस भी हम लोगों ने करे हुए हैं, अमेंडमेंट लेक्चर में भी इससे रिलेटेड कैलकुलेशंस ऑलरेडी दिए हुए हैं, तो प्लीज़ फोकस कीजिएगा। प्रोविडेंट फंड मेनली चार प्रकार के, यस, प्रोविडेंट फंड मेनली चार प्रकार के, एसपीएफ, आरपीएफ, यूआरपीएफ, पीपीएफ। सबसे ज्यादा क्वेश्चन आने वाला है आरपीएफ पे, उसके ऊपर फोकस करना, ठीक है। सर स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड, कोई भी प्रोविडेंट फंड में चार चीजें आपको सोचनी पड़ती है, कोई भी प्रोविडेंट फंड में चार चीजें आपको सोचनी पड़ती है। पहला एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉईज कंट्रीब्यूशन, इस पे मिलने वाला इंटरेस्ट और फाइनल अमाउंट का क्या होगा। यानी हमें चार एंगल सोचने पड़ते हैं जब भी हम किसी प्रोविडेंट फंड के बारे में सोच रहे हैं। एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट किया तो एम्प्लॉय के हाथ में क्या होगा, एम्प्लॉय ने जो कंट्रीब्यूट किया इसका क्या होगा, जो इंटरेस्ट रिसीव होगा इस प्रोविडेंट फंड पे उसका क्या होगा, और जो फाइनल अमाउंट हम लोग ले के आएंगे उसका क्या होगा। क्लियर है मालिक? तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं statutory provident fund. Statutory provident fund दुनिया का सबसे इजी प्रोविडेंट फंड है। एम्प्लॉयर जो कंट्रीब्यूट कर रहा है it is not taxable, exempt from tax. Own contribution is allowed as deduction, own contribution is allowed as deduction. Interest जो मिल रहा है वो एग्जाम्प्ट, और फाइनल अमाउंट भी जो मिल रहा है ये टोटली एग्जाम्प्ट है सेक्शन 10 सबसेक्शन 11 के अंदर में। तो SPF is very easy, right, nothing is taxable, nothing is taxable. Employer जो कंट्रीब्यूट कर रहा है एग्जाम्प्ट, एम्प्लॉय जो कंट्रीब्यूट कर रहा है own contribution deduction under 80C, interest exempt, final amount exempt. Cut copy paste कर देना पीपीएफ में। पीपीएफ में सिर्फ एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन नहीं रहता, right, own contribution deduction under 80C, interest exempt, final amount exempt, काम खत्म। Interest exempt, final amount exempt, काम खत्म। सो एसपीएफ पीपीएफ ये बिल्कुल सेम चलने वाला है, इसके ऊपर दिमाग ना लगाते हुए अब आना आरपीएफ के ऊपर। Yes, RPF employer contribution is exempt up to 12% of salary. Employer contribution is exempt up to, बोलो बेटा, 12% ऑफ सैलरी, 12% ऑफ सैलरी। तो 12% के ऊपर का जितना भी अमाउंट रहेगा वो टैक्सेबल हो जाएगा। मान लीजिए एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को कंट्रीब्यूट किया 15% of salary, 3% of salary becomes taxable in the hands of employee. Sir salary बोले तो basic plus DA for retirement plus commission based on turnover, basic plus DA for retirement plus commission based on turnover, right.
इंटरेस्ट ओन कंट्रीब्यूशन का क्या होगा? Own contribution is allowed as deduction under 80C। Own contribution is allowed as deduction under 80C। Interest कितना एग्जाम्प्ट है? अप टू 9.5% पर एनम। 9.5% पर एनम के ऊपर का जो भी इंटरेस्ट होगा ये सैलरी में टैक्सेबल हो जाएगा। 9.5% के ऊपर का जो भी इंटरेस्ट होगा ये क्या हो जाएगा? सैलरी में टैक्स हो जाएगा। और फाइनल अमाउंट क्या रहेगी बेटा? एग्जाम्प्ट। फाइनल अमाउंट क्या रहेगी? Exempt subject to certain condition. Final amount क्या रहेगी बेटा? Exempt subject to certain condition. Yes, वो कंडीशन याद करके देख लो, वो 5 साल तक के आपको कंटिन्यूसली आरपीएफ में कंट्रीब्यूट करके रखना होगा। 5 साल से पहले आप क्या नहीं कर सकते, छोड़ नहीं सकते, वही जो हमने लेक्चर में देखा था। 5 साल से पहले आप क्या नहीं कर सकते, छोड़ नहीं सकते। 5 साल से पहले अगर छोड़ दिया तो टैक्सेबल हो जाएगा, अनलेस एंड अनटिल आपने किसी दूसरे अकाउंट के अंदर में ट्रांसफ़र किया हो, आपने जॉब करना ही छोड़ दिया हो, आप हैंडीकैप हो गए हो, तो ये सारे केसेस में 5 साल से कम के केस में भी एग्जम्पशन मिल जाएगा। अदरवाइज मिनिमम 5 साल तक के तो आपको जॉब कंटिन्यू करना ही पड़ता है। यस, सो आरपीएफ में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट कर रहा है, exempt up to 12% of salary, interest is exempt up to 9.5%, own contribution allowed under section 80C and final amount क्या रहेगा? एग्जाम्प्ट रहेगा। फाइनल अमाउंट क्या रहेगा बेटा? एग्जाम्प्ट रहेगा, राइट। अच्छा जी, यूआरपीएफ याद करते हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू सबसे ज्यादा आपको पूछा जाएगा आरपीएफ, तो फोकस आपका जो होना चाहिए सिलेक्टिव स्टडी के लिए वो होना चाहिए आरपीएफ के ऊपर। यूआरपीएफ अनरिकग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड, क्या बेटा? अनरिकग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड। एम्प्लॉयर जो कंट्रीब्यूट कर रहा है not taxable in the year of contribution, जिस साल वो कंट्रीब्यूट कर रहा है उस साल टैक्सेबल नहीं है। ओन कंट्रीब्यूशन का कोई डिडक्शन एटीसी में नहीं मिलता, ओन कंट्रीब्यूशन का कोई डिडक्शन एटीसी में नहीं मिलता, राइट। इंटरेस्ट जो आ रहा है वो अगेन टैक्सेबल नहीं है जिस साल में उसने अर्न किया है। लेकिन जब इसका फाइनल अमाउंट आएगा इसमें 4 कंपोनेंट होंगे। जब इसका फाइनल अमाउंट आएगा इसमें 4 कंपोनेंट होंगे। एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन, उसके ऊपर का इंटरेस्ट, एम्प्लॉईज कंट्रीब्यूशन, उसके ऊपर का इंटरेस्ट। आपको नहीं लगता एट दी एंड में 4 चीजें होंगी? एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, उसके ऊपर का इंटरेस्ट, एम्प्लॉई कंट्रीब्यूशन, उसके ऊपर का इंटरेस्ट, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन और उसके ऊपर का interest will be taxable in salary. Employer contribution plus उसके ऊपर का interest will be taxable in salary. Employees own contribution is not taxable. Sir क्यों? मेरा ही पैसा है, आप मेरे हाथ में क्या वापस टैक्स कर दोगे क्या? तो employees own contribution is not taxable, but interest on employees contribution is taxable in other sources. तो यूआरपीएफ के एंड में आपको 4 चीजें मिलती है, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, उसके ऊपर का इंटरेस्ट, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन, उसके ऊपर का इंटरेस्ट, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन प्लस उसके ऊपर का इंटरेस्ट, ये सैलरी में टैक्सेबल होगा। Employee own contribution not taxable, मेरा ही पैसा है, मेरे को ही वापस मिल रहा है, लेकिन interest on employee contribution is taxable in IFOS. Employee own contribution is exempt, interest on employee contribution is taxable in other sources. बाकी सारे रिसिप्ट कहाँ चले जाएंगे? सैलरी के अंदर में चले जाएंगे। बाकी सारे रिसिप्ट कहाँ चले जाएंगे? सैलरी के अंदर में चले जाएंगे।
यस और नो? चलिए चलिए एक और बात करते हैं, चलिए एक और बात करते हैं। एक ओवरऑल कैप लिमिट लगाई गई है, एक ओवरऑल कैप लिमिट लगाई है। अगर आरपीएफ कंट्रीब्यूशन, जरा ध्यान से सुनिएगा, एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर अगर कंट्रीब्यूट कर रहा है, एम्प्लॉयर अगर कंट्रीब्यूट कर रहा है आरपीएफ में प्लस पेंशन स्कीम के अंदर में, आरपीएफ में प्लस पेंशन स्कीम के अंदर में प्लस सुपर एनुएशन फंड में, आरपीएफ में प्लस पेंशन स्कीम में प्लस सुपर एनुएशन फंड में एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन 750 से ऊपर जा रहा है, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन 750 से ऊपर जा रहा है, the excess contribution is also taxable, the excess contribution is also taxable, the excess contribution is also taxable. तो जरा ध्यान से सुनिएगा, एम्प्लॉयर अगर कंट्रीब्यूट कर रहा है आरपीएफ में, प्रोविडेंट सॉरी पेंशन फंड के अंदर में या फिर सुपर एनुएशन फंड में in excess of seven lakh fifty thousand, in excess of seven lakh fifty thousand the excess contribution is taxable, the excess contribution is taxable. Clear है मालिक? सो, मान लो, मान लो एम्प्लॉयर ने क्या किया, रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड के अंदर में 4 लाख डिपॉजिट किया, पेंशन फंड जो 80CCD के अंदर में आता है इसके अंदर में 2 लाख कंट्रीब्यूट किया और सुपर एनुएशन फंड के अंदर में 3 लाख कंट्रीब्यूट किया। अब टोटल कंट्रीब्यूशन कितना हुआ, 9 लाख हुआ, राइट। 9 लाख माइनस 7.5 लाख कितना होता है, 1.5 लाख। ये 1.5 लाख क्या हो जाएगा बेटा, टैक्सेबल हो जाएगा टू एम्प्लॉई। ये सेवन वन पॉइंट फाइव लाख क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। किसको टैक्सेबल हो जाएगा, एम्प्लॉई को टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक इंपॉर्टेंट बात, जब ये 7,50,000 का लिमिट काउंट करते रहेंगे तो ये इंटरेस्ट भी कवर करेगा। जब 7,50,000 का लिमिट काउंट करते रहेंगे तो इंटरेस्ट भी कवर करेगा क्या, सवाल है, जल्दी से बताइए। जब 7,50,000 का लिमिट काउंट करते रहेंगे क्या ये इंटरेस्ट भी कवर करेगा, हाँ या ना? Answer is yes. Annual accretion by way of interest, dividend or any other sum of similar nature will also be counted in such manner as may be prescribed. In such a manner as may be prescribed. इसके ऊपर जो जब हम 7,50,000 का लिमिट काउंट करते रहेंगे तो इनके ऊपर का जो इंटरेस्ट है ये भी 7,50,000 में काउंट होगा। यस, ये भी 7,50,000 में क्या किया जाएगा, काउंट किया जाएगा। अब जो इंटरेस्ट है या डिविडेंड है ये किस मैनर में निकालना, यहाँ पे लिखा था एज मे बी प्रिस्क्राइब, हम बताएंगे। यस, एज मे बी प्रिस्क्राइब हम बताएंगे। अब इन्होंने इसके लिए भी क्या दे दिया था, रूल दे दिया था। अगर आपको याद हो तो annual accretion by way of interest, dividend और any other similar nature, yes, To the balance of RPF, NPS and superannuation fund to the extent it relates to employer contribution which is included in total income shall be computed in prescribed manner. वहां लिखा था कि भैया ये जो एनुअल एक्रीशन होता है इंटरेस्ट का, राइट, ये भी हम क्या करेंगे, टैक्स करेंगे, मतलब सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट के लिए हम इंटरेस्ट भी इसमें क्या करेंगे, ऐड करेंगे। अब ये इंटरेस्ट या डिविडेंड निकालना कैसे है, इसके लिए कोई रूल नहीं दिया था, और अब जाकर के उन्होंने क्या दिया, रूल दिया था, रूल थ्री बी। अगर आपको याद हो तो इसके लिए रूल थ्री बी दिया था और इसके लिए एक जबरदस्त फॉर्मूला दिया था। फॉर्मूला उम्मीद करता हूं आपको याद होना चाहिए, इसके ऊपर हमने प्रॉब्लम भी सॉल्व की है क्लास में। प्रॉब्लम क्या था, टैक्सेबल परक्विजिट, ये जो सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर का अमाउंट होता है ना, इसे परक्विजिट बोल के टैक्स किया जाता है। ये जो सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर का अमाउंट होता है इसे परक्विजिट बोल करके टैक्स किया जाता है। तो टैक्सेबल परक्विजिट कैसे निकलेगा, इंटरेस्ट डिविडेंड कैसे निकलेगा? फॉर्मूला था PC upon two into R, PC upon two into R plus PC one plus TP one into R. Yes, so PC upon two into R plus PC one plus TP one into R, right. तो जो सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर का अमाउंट जा रहा है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये टैक्सेबल एज परक्विजिट है in the hands of employee, बराबर है। ये सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड के लिए हम लोग इंटरेस्ट भी काउंट करेंगे, डिविडेंड भी काउंट करेंगे। अब ये इंटरेस्ट कैसे निकाला जाएगा, इंटरेस्ट निकाला जाएगा पीसी अपॉन टू। पीसी का मतलब होता है जो आपका ओन कंट्रीब्यूशन है इन एक्सेस ऑफ सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, जो आपका ईयर का कंट्रीब्यूशन है ना, करंट ईयर का कंट्रीब्यूशन है in excess of you know seven lakh fifty thousand, वो लिया जाता है current year contribution divided by two into R. R कैसे निकलता है, आर निकलता है I upon F average. I कैसे निकलता है, I is equal to I upon F average. What is I? I का मतलब होता है जितना भी इंटरेस्ट आपने अर्न किया है। आई का मतलब होता है जितना भी इंटरेस्ट आपने अर्न किया है। एफ एवरेज क्या है? F average is opening balance of the fund as on the first day of previous year plus <coughs> closing balance of the fund divided by 2, divided by 2. So, so PC upon 2 into R plus PC1 plus TP1 into R. PC1 क्या रहेगा भैया? प्रीवियस ईयर का कोई एक्सेस कंट्रीब्यूशन होगा वो, TP1 आपको क्या होगा, इसके पहले का कोई टैक्सेबल परक्विजिट हुआ होगा वो, इंटू आर. आर क्या है? I divided by F average, right. इसके ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी प्रॉब्लम सॉल्व किया है, प्लीज वो प्रॉब्लम देख करके जाना, प्लीज वो प्रॉब्लम देख करके आपको जाना है। सो, वापस से आते हैं, एक ओवरऑल लिमिट दी गई है। ओवरऑल लिमिट किसकी है? एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन की। एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन अगर कितने से ऊपर जा रहा है, आरपीएफ में प्लस पेंशन फंड में प्लस सुपर एनुएशन फंड में 750 के ऊपर जा रहा है, तो जितना एक्सेस जा रहा है it is taxable as perquisite. जब हम ये 750 की लिमिट काउंट करते रहेंगे तो इंटरेस्ट और डिविडेंड भी हमें क्या करना होगा, काउंट करना होगा।
अब ये इंटरेस्ट और डिविडेंड कैसे निकलेगा? लॉ कहता था हम कैलकुलेट करेंगे इन अ मैनर प्रिस्क्राइब। अब ये मैनर प्रिस्क्राइब क्या है? PC upon two into R plus P C one plus T P one into R. इस तरीके से क्या किया जाएगा, ये निकाला जाएगा। एवरीबॉडी यस और नो? अच्छा जी, अच्छा जी, इधर आइए, इधर आइए, यहां तक के क्लियर है मालिक? अब employee, employees own contribution, employees own contribution, जरा बात समझिएगा क्या होता था। एम्प्लॉय का ओन कंट्रीब्यूशन जो होता था प्रोविडेंट फंड के अंदर में, राइट, एम्प्लॉय का ओन कंट्रीब्यूशन जो होता था प्रोविडेंट फंड के अंदर में, स्पेसिफिकली आरपीएफ या पब्लिक प्रोविडेंट फंड के अंदर में, ये कंट्रीब्यूशन के ऊपर जो इंटरेस्ट आता था, ये इंटरेस्ट अब तक के टैक्सेबल नहीं था। जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होता था आरपीएफ में या पीपीएफ के अंदर में, बराबर है, तो ये कंट्रीब्यूशन जो होता था इसके ऊपर जितना भी इंटरेस्ट आता था, ये इंटरेस्ट क्या होता था, टैक्सेबल नहीं होता था। ये जो इंटरेस्ट होता था ये इंटरेस्ट टैक्सेबल नहीं होता था। लेकिन पिछले साल ही अमेंडमेंट आया था कि एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉय का ओन कंट्रीब्यूशन, यस, 2,50,000 से ऊपर चला जाए या फिर, या फिर पीपीएफ के केस में 5 लाख के ऊपर चला जाए, तो जितना एक्सेस अमाउंट पे जो इंटरेस्ट आ रहा है वो इंटरेस्ट क्या होगा, टैक्सेबल होगा। वापस से सुनिएगा जरा ध्यान से, वापस से सुनिएगा जरा ध्यान से, राइट। एम्प्लॉय, एम्प्लॉय, एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन था रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में या पब्लिक प्रोविडेंट फंड के अंदर में, इसके ऊपर जितना भी इंटरेस्ट आता था ये इंटरेस्ट पहले टैक्सेबल नहीं था। लेकिन, लेकिन 1 अप्रैल 2021 के बाद जितना भी एक्सेस कंट्रीब्यूशन होगा ओवर एंड अबाउट 2.5 लाख या पीपीएफ के केस में अबाउ 5 लाख, एक्सेस कंट्रीब्यूशन का जो इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट क्या किया जाएगा, एम्प्लॉय के हाथ में टैक्स किया जाएगा। वो एम्प्लॉय के हाथ में क्या किया जाएगा, टैक्स किया जाएगा। Let me give you an example. मान लीजिए एक एम्प्लॉय है, मान लीजिए एक एम्प्लॉय है, इसने क्या किया, रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूशन किया, राइट, रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड के अंदर में कंट्रीब्यूशन किया, ये कंट्रीब्यूशन किया, अब 4 लाख उसने किया आफ्टर 1/4/2021, उसने 4 लाख कंट्रीब्यूट किया। 4 लाख में से पहले 2.5 लाख को बाजू कर देना, 2.5 लाख के ऊपर का जो इंटरेस्ट है, 2.5 लाख के ऊपर का जो इंटरेस्ट है ये टैक्सेबल नहीं है। जो एक्सेस कंट्रीब्यूशन है दैट इज 1.5 लाख, जो एक्सेस कंट्रीब्यूशन है, ये एक्सेस कंट्रीब्यूशन के ऊपर जो इंटरेस्ट आएगा ना, ये इंटरेस्ट को क्या किया गया है, टैक्स किया गया है। ये इंटरेस्ट को क्या किया गया है, टैक्स किया गया है। तो अगर कोई एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय आरपीएफ के अंदर में कंट्रीब्यूट कर रहा है या पीपीएफ के केस में, पीपीएफ के केस में ये 2.5 लाख की लिमिट 5 लाख हो जाती है। सो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट कर रहा है आरपीएफ को, तो एम्प्लॉय जो कंट्रीब्यूट कर रहा है आरपीएफ को बियॉन्ड 2.5 लाख, बियॉन्ड 2.5 लाख, यस, ये बियॉन्ड 2.5 लाख रुपीस का जो इंटरेस्ट है, ये इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, अब टैक्सेबल हो जाएगा। समझ में आ रहा है, यस और नो? सो उन्होंने कहा any payment of provident fund to which Provident Fund Act applies or pro-, public provident fund would be exempt. The accumulated balance and becoming payable to employee participating in RPF would be exempt under 10(12. However, exemption under 10, 11 and 12 would not be available in respect of income by way of interest accrued during the year to the extent it relates to the amount or aggregate amount of contribution exceeding two lakh fifty thousand in previous year in that fund on or after 1st April 2021. So, अगर 1st अप्रैल 2021 के बाद जो आपका कंट्रीब्यूशन जा रहा है, ये कंट्रीब्यूशन अगर 2.5 के ऊपर जा रहा है तो ये 2.5 के ऊपर का जो इंटरेस्ट है, ये इंटरेस्ट को आप क्या कर देंगे, एग्जाम्प्ट नहीं करेंगे, इसे टैक्स किया जाएगा। Yes, if the contribution by such person is in the fund in which there is no employer contribution, अब एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन किसमें नहीं रहता, पीपीएफ में नहीं रहता, then a higher limit of 5 lakh would be applicable. उसके पे क्या होगा, 5 लाख। अब समझ लो यही एग्जाम्पल के अंदर में हम आरपीएफ को हटा के पीपीएफ कर देते हैं, तो पूरे 4 लाख रुपए के ऊपर जो इंटरेस्ट आ रहा है, ये इंटरेस्ट क्या होने वाला है, एग्जाम्प्ट रहने वाला है, उस पर टैक्स नहीं लगने वाला। Yes, it may be noted that interest accrued on contribution to such fund up to 31 March would be exempt. ऐसे फंड पे 31 मार्च 2021 तक के जितना भी कंट्रीब्यूशन आ चुका है वो तो वैसे भी एग्जाम्प्ट है, उसके बारे में हम बात ही नहीं कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं जो कंट्रीब्यूशन 1/4/2021 के बाद एम्प्लॉई कर रहा है बियॉन्ड 2.5 वाले अमाउंट पे, तो ये जो 1.5 लाख रुपीस के ऊपर का जो इंटरेस्ट है, ये इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। अब किसके हाथ में, एम्प्लॉई के हाथ में। ये इंटरेस्ट टैक्सेबल हो जाएगा किसके हाथ में, एम्प्लॉई के हाथ में। यस और नो, जो भी इंटरेस्ट आ रहा होगा ये इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा किसके हाथ में, एम्प्लॉई के हाथ में। हाँ या ना? तो याद रखें, वापस से एक बार पूरा रिपीट कर देता हूं प्रोविडेंट फंड वाला पार्ट। एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट कर रहा है आरपीएफ में, पीपीएफ, अ, पेंशन फंड के अंदर में या सुपर एनुएशन फंड में मोर देन 7.5 लाख, ये मोर देन 7.5 लाख एम्प्लॉय के हाथ में परक्विजिट बोल के टैक्सेबल है। जब ये 7.5 लाख का लिमिट निकालते रहेंगे, इंटरेस्ट भी काउंट किया जाएगा इस 7.5 लाख की लिमिट में। इंटरेस्ट कैसे निकलेगा, PC upon two into R plus TP one, PC one plus TP one into R. Yes, इस तरीके से इंटरेस्ट निकलेगा और जितना अमाउंट इंटरेस्ट प्लस प्रिंसिपल 750 के ऊपर जा रहा है वो अमाउंट क्या हो जाएगा, परक्विजिट बोल के टैक्सेबल हो जाएगा। यस, इसके बाद एम्प्लॉय अगर कंट्रीब्यूट कर रहा है 1/4/2021 के बाद आरपीएफ में या पीपीएफ में, यस, ये कंट्रीब्यूशन 2.5 या 5 के ऊपर जा रहा है, तो जितना एक्सेस अमाउंट है उसके ऊपर का जो इंटरेस्ट है ये किसके हाथ में टैक्सेबल है, एम्प्लॉय के हाथ में, उसको एग्जम्पशन मिलने वाला नहीं है, उसको एग्जम्पशन मिलने वाला नहीं है। यस, आरपीएफ में वो जो कंडीशन थी कि भैया आपको अगर फाइनल अमाउंट एग्जाम्प्ट करवानी है तो ये वो फाइव ईयर वाला लिमिट था कि पाँच साल तक के तुमको जॉब में रहना ही है। पाँच साल से पहले छोड़ रहे हो तो आप क्रिटिकल इल हो क्या, या फिर ऐसे कॉज की वजह से छोड़ रहे हो क्या, तो बियॉन्ड द कंट्रोल है तो फिर ऐसे केस में एग्जाम्पशन मिलेगा, नहीं तो अमाउंट क्या हो जाएगा, टैक्सेबल। उसका चार्ट यहाँ पे दे रखा है, ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है। और इस तरीके से आपका पूरा सैलरी क्या होता है मालिक, ख़त्म होता है। आपका पूरा सैलरी क्या होता है मालिक, ख़त्म होता है। जल्दी से बताइए सैलरी को फटाक से रिवाइज करके आपको कैसा लगा। यस, आप इसको रिवाइज कैसे कर सकते हो? पहले परक्विजिट में घुसना, वहां से डिडक्शन में जाना, डिडक्शन से अलाउंस में जाना और वहां से रिटायरमेंट बेनिफिट में जाना, तो आपको सैलरी बड़ा इजी लगने लगेगा। अदरवाइज क्या होगा, जैसे ही आप बेसिक से रिटायरमेंट बेनिफिट तक के गए, आपका बिल्कुल माइंड ही इधर से उधर चला जाएगा और आप बोलोगे भैया छोड़ो, हमसे ना होने वाला। और इस तरीके से आपका सैलरी क्या होता है बेटा, ओवर होता है। यस, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें और हाँ, अपने दोस्तों को भेजना बिल्कुल मत भूलें। अगले वीडियो के अंदर मैं आपके साथ नेक्स्ट रिवीजन के लिए मिलूंगा। Bye bye and take care.